हाँ तो पहले बेटा हम आपको फिजिक्स बताएंगे, है ना। फिजिक्स के बाद आपकी केमिस्ट्री आएगी और केमिस्ट्री के बाद आपकी बायोलॉजी। बायोलॉजी में आपका बायोलॉजी, जूलॉजी, बॉटनी सबसे क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए आराम आराम से पढ़ेंगे, स्पीड में पढ़ाते हैं तो आपको समझ में कम आता है, ऐसा आपने शिकायत करी है कि सर यूट्यूब पे बहुत तेजी तेजी पढ़ाते हैं, जल्दी जल्दी बोलते हैं और हम लोग नए हैं और हम लोग को समझ में नहीं आता। चलो, कह रहा कणों की तरंग प्रकृति किसने स्थापित करी है, यानी किसने बताया है, है ना, किसने बताया है कि सभी पदार्थों में तरंग जैसी प्रवृत्ति होती है, सभी पदार्थों में तरंग जैसी प्रवृत्ति होती है, इसे हम लोग कहते हैं डी ब्रोगली सिद्धांत। इस सिद्धांत को भी हम लोग क्या कहते हैं, डी ब्रोगली सिद्धांत कहते हैं। तो आप देखेंगे पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, पहले क्वेश्चन का आंसर होगा डी ब्रोगली, है ना। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, पहले क्वेश्चन का आंसर होगा डी ब्रोगली। अब जरा से यहां पर देखिएगा, अगर हम लोग यहां पर बात करें फर्मी की, देखिएगा थोड़ा सा मोटा कर लेते हैं ना। अगर हम लोग यहां पर बात करें, अगर हम लोग यहां पर बात करें फर्मी की, ठीक है ना, यदि यहां पर हम लोग बात करें फर्मी की, तो एनरिको फर्मी ने न्यूक्लियर रिएक्टर यानी नाभिकीय भट्टी का आविष्कार किया था। क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए नाभिकीय भट्टी का आविष्कार, न्यूक्लियर रिएक्टर का आविष्कार, न्यूक्लियर रिएक्टर का आविष्कार किसने किया, तो आप कह देंगे एनरिको फर्मी ने किया। फर्मी से हम लोग क्या करते हैं, परमाणु की त्रिज्या। प्रश्न पूछा जाए कि बताइए परमाणु की त्रिज्या ना, radius of atom, radius of atom, परमाणु की त्रिज्या किसमें मापी जाती है, तो आपका उत्तर आ जाएगा फर्मी में मापी जाती है। और एक फर्मी में, एक फर्मी में 10 की पावर माइनस पंद्रह, दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है, है ना। अब डी ब्रोगली ने वास्तव में क्या बताया कि इलेक्ट्रॉन तरंग की भांति व्यवहार करता है और इसकी तरंग दैर्ध्य को गतिज ऊर्जा से नियंत्रित कर सकते हैं। तो डी ब्रोगली का वास्तव में सिद्धांत क्या था कि इलेक्ट्रॉन तरंग की त-, की तरह कार्य करता है, इलेक्ट्रॉन में तरंग की प्रवृत्ति पाई जाती है, तरंग की प्रवृत्ति पाई जाती है, तरंग की प्रवृत्ति पाई जाती है। तो याद रखिएगा तरंग की प्रवृत्ति पाई जाती है और इसकी तरंग दैर्ध्य को, और इसकी तरंग दैर्ध्य को यानी कि वेवलेंथ को, इसकी तरंग दैर्ध्य को, को गतिज ऊर्जा से नियंत्रित किया जा सकता है, गतिज ऊर्जा से नियंत्रित किया जा सकता है। सोचिए अगर ये प्रश्न पेपर में आ जाता, नियंत्रित किया जा सकता है, जा सकता है। अब आप सोचिए कि अगर ये प्रश्न आपके परीक्षा में आता तो क्या आप ये लोग कर पाते? आप अपने दिमाग लगाइए थोड़ा सा कि अगर ये प्रश्न सच में पेपर में आ जाता तो क्या सच में आप इसका उत्तर कर पाते? तो आप कहेंगे नहीं कर पाते। तो इसलिए इसको रट लेना है कि डी ब्रोगली सिद्धांत क्या कहता है। डी ब्रोगली सिद्धांत कहता है पदार्थों में तरंग जैसी प्रवृत्ति पाई जाती है, अर्थात इलेक्ट्रॉन भी, इलेक्ट्रॉन में भी तरंग की प्रवृत्ति पाई जाती है और इसके तरंग दैर्ध्य को गतिज ऊर्जा से हम लोग नियंत्रित कर सकते हैं।
तरंग दैर्ध्य की अगर हम लोग बात करें तो तरंग दैर्ध्य की मात्रा क्या होता है या तरंग दैर्ध्य को किसमें नापते हैं, तो ये क्वेश्चन पेपर में आया है एंगस्ट्रॉम में। और आप कहेंगे सर जी एक एंगस्ट्रॉम में कितने मीटर होते हैं, 10 की पावर माइनस दस मीटर होते हैं। और अगर हम लोग गतिज ऊर्जा की बात करें तो के बराबर होता है हाफ एम वी स्क्वायर। के बराबर क्या होता है लाडलो, के बराबर होता है हाफ एम वी स्क्वायर। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गतिज ऊर्जा का सूत्र याद रखिए क्योंकि आगे पेपर में गतिज ऊर्जा से क्वेश्चन भी बनाए गए हैं। यानी कि अगर आप दरोगा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको अच्छे लेवल की साइंस पढ़ के जानी पड़ेगी। आगे बढ़ते हैं, यहां तक आपको बच्चों बातें समझ में आई। कुछ बातें हम लोग न्यूक्लियर रिएक्टर पर करते हैं, देखिएगा। अच्छा देखिएगा, आजकल के विद्यार्थियों की सोच क्या है। आजकल के विद्यार्थियों की सोच है कि अगर उनको कोई क्वेश्चन कठिन लग जाए तो वो तुरंत ही भाग खड़े होते हैं और वो कहते हैं ये पेपर में नहीं आएगा, अरे भागो यार ये बहुत कठिन पढ़ा रहे हैं। लेकिन जो रुक जाता है, जो सोचता है कि नहीं यार हमें नहीं आता लेकिन हमें सीखने के लिए तो आए हैं, हम यहाँ बकैती करने के लिए तो आए नहीं हैं, सीखने के लिए आए हैं, और जो सीख कर जाता है तो फिर आगे कितनी भी कठिनाई आए वो अपना आंसर कर ले जाता है। ठीक है ना। चंद्रभान मिश्रा है ना, लेखपाल का रिजल्ट कब आएगा बेटा हमें नहीं पता कब आएगा, है ना, चुपचाप बैठे रहो, ठीक है, एक हफ्ते के भीतर आ जाएगा, ठीक है। आप ज्यादा कमेंट बॉक्स में कमेंट बाजी ना करो, चुपचाप बैठे रहो। इसके बाद खैर नाभिकीय रिएक्टर या फिर न्यूक्लियर रिएक्टर की बात की जाए तो न्यूक्लियर रिएक्टर में आपको याद रखना है कि दो प्रकार के रिएक्टर होते हैं। एक आपका होता है बच्चों रिसर्च रिएक्टर, एक क्या होता है लाडलो, एक होता है आपका रिसर्च रिएक्टर और दूसरा होता है हमारे पास पावर रिएक्टर, ठीक है ना। एक होता है रिसर्च रिएक्टर, एक होता है रिसर्च रिएक्टर और एक होता है पावर रिएक्टर। रिसर्च रिएक्टर में क्या होता है, जो आइसोटोप्स होते हैं ना, आइसोटोप्स, आइसोटोप्स जानते हो ना, आइसोटोप्स जिसे कहते हैं समस्थानिक, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, समस्थानिक। जैसे कि आपको पता है, जैसे कि आपको पता है कि आयरन की कमी से, आयरन की कमी से है ना एनीमिया होता है, आयरन की कमी से एनीमिया होता है, है ना। कोबाल्ट 60 से हम लोग कैंसर का उपचार कर सकते हैं, कोबाल्ट 60 से हम लोग कैंसर का उपचार कर सकते हैं, ये सब आपको पता होगा। लेकिन आयरन की कमी से अगर एनीमिया होता है, नहीं किसी व्यक्ति को अगर एनीमिया है तो हम क्या कर सकते हैं, उसको बाहर जो सरिया पड़ी हैं, जो हमारे घर के अंदर सरिया पड़ी हैं, क्या उसको तोड़ के खिला दें, क्या एनीमिया दूर हो जाएगा? आप कहेंगे सर जी बिल्कुल नहीं दूर होगा। यानी आयरन में कौन सा आयरन आपको खिलाना है, आयरन में कौन सा, तो आयरन के बहुत सारे पार्ट पाए जाते हैं, आइसोटोप्स पाए जाते हैं, उसमें आयरन कौन सा खिलाना है। जैसे हम लोग कार्बन की ही बात करें तो कार्बन 12 भी होता है, कार्बन 13 भी होता है और कार्बन 14 भी होता है, है ना। तो इसमें अगर आपसे पूछा जाए जीवाश्मों की उम्र का पता करने के लिए, जीवाश्मों की उम्र का जीवाश्मों की उम्र का पता करने के लिए हम लोग कौन सी कार्बन डेटिंग का यूज करते हैं? तो हम लोग कहते हैं सी फोर्टीन, ना कि सी बारह और ना ही सी तेरह, है ना। बात समझ में आ रही है? तो ये सभी रिसर्च कहां पर की जाती है बच्चों? रिसर्च रिएक्टर में की जाती है। और भारत का पहला रिसर्च रिएक्टर कौन सा था, कोई बताएगा? जल्दी बताओ। भारत का पहला, भारत का पहला रिसर्च रिएक्टर कौन सा था? भारत का पहला रिसर्च रिएक्टर कौन सा था? तो आप कहेंगे अप्सरा। भारत का पहला रिसर्च रिएक्टर कौन सा था? तो आप कहेंगे अप्सरा, जो कहां पर स्थापित किया गया? मुंबई में स्थापित किया गया 1956 में अमेरिका के सहयोग से। 1956 में अमेरिका के सहयोग से। तो याद रखोगे ना, आगे चलकर बहुत सारे रिसर्च रिएक्टर बनाए गए, जैसे अप्सरा के बाद ध्रुव, अप्सरा के बाद ध्रुव, ध्रुव साइरस, साइरस के बाद जर्लीना, जर्लीना के बाद पूर्णिमा। बात समझ में आ रही है? तो अप्सरा, साइरस, ध्रुव, जर्लीना, पूर्णिमा, तो ये सब क्या है बच्चों? ये सब आपके रिसर्च रिएक्टर हैं। बाबू ये सब क्या है लाडलो आपके? ये सब आपके रिसर्च रिएक्टर हैं, जहां पर आइसोटोप्स पर रिसर्च की जाती है, समस्थानिकों पर रिसर्च की जाती है कि कौन सा नया एलिमेंट खोजा गया है, उस एलिमेंट के क्या फायदे हैं, उस एलिमेंट के क्या नुकसान हैं, वो सारी चीजें आपका रिसर्च रिएक्टर में खोजी जाती है। फिर बात करते हैं पावर रिएक्टर की। Power reactor most important question है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्यों बच्चों, है ना? पावर रिएक्टर से, न्यूक्लियर पावर प्लांट से हर बार प्रश्न पूछा जाता है। अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, भारत के प्रमुख, भारत के प्रमुख, भारत के प्रमुख नाभिकीय यानी nuclear, nuclear power plant, Bharat के प्रमुख न्यूक्लियर पावर प्लांट। अब आपको बताना है कि भारत में कौन-कौन से पावर प्लांट कहां-कहां पर स्थित हैं। तो सबसे पहले याद रखिए, भारत का पहला एटॉमिक पावर प्लांट या भारत का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट कहां पर बनाया गया? तो भारत का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट आपका तारापुर था, तारापुर न्यूक्लियर प्लांट, जो कहां पर था आपका? महाराष्ट्र में। तो तारापुर पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट था भारत का, महाराष्ट्र में है और अमेरिका के सहयोग से इसको स्थापित किया गया था, अमेरिका के सहयोग से इसको स्थापित किया गया था। अब आप बताएंगे, बताइए काकरापाड़ा कहां पर है, बताइए काकरापाड़ा कहां पर है, बताइए कैगा पावर प्लांट कहां पर है, अगला नरौरा पावर प्लांट कहां पर है, फिर इसके बाद कुडुनकुलम कहां पर है, कुडुनकुलम पावर प्लांट कहां पर है, फिर कलपक्कम, कुडुनकलम बताइए, फिर इसके बाद आप क्या बताएंगे, कलपक्कम बताएंगे। कुडुनकलम, कलपक्कम, रावत भाटा, रावत भाटा। और उत्तर प्रदेश का एकमात्र, उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का एकमात्र atomic power plant, atomic power plant Uttar Pradesh का एकमात्र परमाणु संयंत्र केंद्र कहां पर स्थापित किया गया है? एकमात्र, है ना। तो उत्तर प्रदेश का एकमात्र न्यूक्लियर पावर प्लांट कहां पर स्थापित किया गया है? जल्दी से उत्तर देंगे ना हम लोग। तारापुर गुजरात, है ना, नरौरा, ठीक है। अभी और भी आंसर आएंगे, सभी लोग उत्तर दीजिए, ठीक है ना। आंसर सब लोग देंगे, कोई चुपचाप नहीं बैठेगा। लाइक का बटन दबाते रहेंगे। तीन दिन से लगातार मैं मैराथन ले रहा हूं, मेरा गला भी हल्का हल्का चोक हो गया है, है ना। तो ऐसा नहीं करना है, ही ना। तो आप लोगों को हमारे साथ लगे रहना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन आता ही आता है, काकरापाड़ा कहाँ पर होगा? तो आप कह देंगे किस राज्य में? गुजरात राज्य में। कैगा कहाँ पर होगा? तो आप कह देंगे कर्नाटक में। इसके बाद नरौरा कहाँ पर होगा? तो नरौरा उत्तर प्रदेश बुलंदशहर में। नरौरा कहाँ पर होगा? तो आप कह देंगे उत्तर प्रदेश बुलंदशहर। तो यही हमने आपसे क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था। कुडुनकुलम और कलपक्कम कहाँ पर होगा? आप कह देंगे तमिलनाडु में। कुडुनकुलम कलपक्कम कहाँ पर होगा? तमिलनाडु में। रावत भाटा कहाँ पर होगा? तो रावत भाटा आपका राजस्थान में होगा। रावत भाटा कहाँ पर होगा बच्चों? तो आप कह देंगे राजस्थान में होगा। क्या ये बात आपको समझ में आई? अब यहां पर हम लोग अगले प्रश्न पर चर्चा करेंगे। भारत में भारत में भारत में भारत में न्यूक्लियर पावर प्लांट, भारत में न्यूक्लियर पावर प्लांट कौन स्थापित करता है? तो आप कह देंगे एनपीसीआईएल। कौन स्थापित करता है? NPCIL, nuclear power corporation India limited. लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए सर्वाधिक न्यूक्लियर रिएक्टर कहां पर हैं, सर्वाधिक न्यूक्लियर रिएक्टर किस देश के पास हैं, सर्वाधिक न्यूक्लियर रिएक्टर किस देश के पास हैं, तो आप कह देंगे अमेरिका के पास है, अमेरिका के पास है। अब देखिए भारत सरकार ने निर्णय लिया है, भारत सरकार ने बच्चों निर्णय लिया है कि भारत में एशिया का, भारत में एशिया का, भारत में एशिया का सबसे बड़ा, भारत में एशिया का सबसे बड़ा है ना एटॉमिक पावर प्लांट यानी परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जाएगा। भारत में एशिया का सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा संयंत्र यानी एटॉमिक पावर प्लांट स्थापित किया जा रहा है। बताओ कहां पर स्थापित किया जा रहा है? तो आप कह देंगे जैतापुर में। कहां पर स्थापित किया जा रहा है? जैतापुर में। जैतापुर कहां पड़ेगा? तो आप कह देंगे सर जी महाराष्ट्र में। जैतापुर कहां पड़ेगा? तो आप कह देंगे महाराष्ट्र में। ठीक है ना। क्या यहां तक आपको बात समझ में आई सभी लोगों को? क्या सभी लोगों को यहां तक बात समझ में आ रही है? सारी बातें क्लियर है बच्चों? ठीक है ना। तो पहला क्वेश्चन आपने देखा और इस पहले क्वेश्चन से हमने बहुत सारे क्वेश्चन यहां पर आपको बनाकर दिए।
ठीक है ना। पहले क्वेश्चन से बहुत सारे क्वेश्चन मैंने आपको यहां पर बनाकर दिए। अब चलिए दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। कह रहा चुंबकीय चालक घनत्व की इकाई क्या है? चुंबकीय चालक घनत्व की इकाई क्या है? तो आप क्या बताएंगे भैया? आप कहेंगे सर देखिए, अगर हम लोग वेबर की बात करें, अगर हम लोग किसकी बात करें, वेबर की बात करें, तो वेबर किसकी होती है? चुंबकीय फ्लक्स का, है ना। वेबर किसका मात्रक होता है? चुंबकीय फ्लक्स का, चुंबकीय फ्लक्स का। तो चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है वेबर। इसके बाद अर्ग किसका मात्रक होता है? अर्ग आपका, अर्ग आपका ऊर्जा का मात्रक हो जाएगा। किसका मात्रक हो जाएगा? ऊर्जा का। ऊर्जा का मात्रक जूल भी होता है और एक जूल में, एक जूल में दस की पावर सात अर्ग होते हैं। एक जूल में दस की पावर सात अर्ग होते हैं। कॉपी पेस्ट मत करो बेटा, एक बार छोड़ दो, आंसर आए तो करो, नहीं आए तो चुपचाप बैठे रहो, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक जूल में कितने अर्ग होते हैं? दस की पावर सात अर्ग होते हैं। तो अर्ग क्या है ऊर्जा की? अर्ग अगर पूछा जाए कि अर्ग कौन सी इकाई है, तो आपको पता है ये सीजीएस इकाई है, है ना। ये कौन सी इकाई है? ये ऊर्जा की सीजीएस इकाई है। और ये कौन सी इकाई है? ये आपकी एसआई पद्धति है। क्लियर है? अच्छा, न्यूटन किसकी इकाई होती है? न्यूटन आपकी बल की इकाई है। न्यूटन किसकी इकाई है? बल की इकाई है। सिर्फ एक ही बच जाता है, वो हो जाएगा टेस्ला। तो दूसरे का आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? दूसरे का आंसर हो जाएगा टेस्ला। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एम्पियर किसका मात्रक है? अब बहुत ही आसान सा क्वेश्चन आ गया है। कह रहा एम्पियर किसका मात्रक है? आवेश प्रवाह की दर को हम लोग क्या कहते हैं? आवेश प्रवाह की दर को हम लोग क्या कहते हैं? या फिर एक कूलाम प्रति सेकंड की दर से प्रवाहित विद्युत आवेश को क्या कहते हैं? जल्दी बताइए, है ना। आवेश प्रवाह की दर को हम लोग विद्युत धारा कहते हैं। आवेश प्रवाह की दर को, आवेश प्रवाह की दर को, आवेश प्रवाह की दर को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों? विद्युत धारा कहते हैं। और विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है भैया? तो आप कह देंगे एम्पियर होता है। और विद्युत धारा का पता कैसे लगाते हैं? तो आप कह देंगे अमीटर से। अमीटर से पता लगाया जाता है कि विद्युत धारा बह रही है कि नहीं बह रही है। इसके बाद द्रवों का घनत्व मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जा सकता है? तो आप देखिए यहां पर मैंने आपको कितनी बार बताया है कि जब भी आपके पेपर में एनिमो नाम का शब्द आए तो आप उसके लिए हवा यूज करेंगे। तो एनिमो हवा को बताता है। उसी प्रकार से जो बार होता है वो वायुमंडलीय दाब को बताता है। जो बार होता है वो वायुमंडलीय दाब को बताता है। उसी प्रकार से जो मैनो होता है, मैनो, वो आपका गैस और द्रव का दाब बताता है।
वो आपका गैस और द्रव का दाब बताता है। तो देखिए यहां पर बहुत आसान सा क्वेश्चन हो जाएगा कि द्रवों का घनत्व नापने के लिए हम लोग पिक्नोमीटर का यूज करते हैं। द्रवों का घनत्व मापने के लिए बच्चों हम लोग पिक्नोमीटर का यूज करते हैं, यूडियोमीटर का यूज नहीं करते। यूडियोमीटर का यूज हम लोग तब करते हैं जब गैसों के मिश्रण का आयतन पता करना हो। क्या पता करना हो बच्चों? गैसों के मिश्रण का आयतन। जब हमें गैसों के मिश्रण का आयतन पता करना होता है, गैसों के मिश्रण का आयतन पता करना होता है, तब हम लोग यूडियोमीटर का यूज करते हैं। अच्छा बताइए, टैकोमीटर का प्रयोग किसमें करते हैं? टैकोमीटर का प्रयोग किसमें किया जाता है? तो घूर्णन गति को मापने के लिए। याद रखिएगा, घूर्णन गति को मापने के लिए हम लोग टैकोमीटर या टैकियोमीटर का यूज करते हैं। एक क्वेश्चन है कि बताइए, अगर आपसे पूछा जाए जल के भीतर, जल या समुद्र के भीतर, अगर हम लोग को जल या समुद्र के भीतर किसी वस्तु का पता लगाना हो तो हम लोग किसका प्रयोग करेंगे? जल या समुद्र के भीतर अगर हमें किसी वस्तु का पता लगाना हो तो हम लोग किसका प्रयोग करेंगे? तो हम लोग कहते हैं हम लोग सोनार का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे लाडलों? सोनार का प्रयोग करेंगे। और सोनार का फुल फॉर्म कई बार पेपर में आया है, तो sound navigation, sound navigation and ranging, sound navigation and ranging. लेकिन जो बेटा ऑपरे, रेडियो ऑपरेटर वाले बच्चे हैं उनसे क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा? उनसे पूछा जाता है कि सोनार में कौन सी वेव का प्रयोग करते हैं? तो सोनार में हम लोग अल्ट्रासोनिक वेव यानी पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है। अल्ट्रासोनिक वेव पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है। तो सोनार में पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है। अगर हम लोग कहें कि सतह से ऊपर यानी स्थल, स्थल की बात करें यानी थल से ऊपर है ना, हवा की बात करें, यदि कोई एरोप्लेन, यदि कोई रॉकेट हमारे भारत में प्रवेश कर रहा हो, है ना, तो हम लोगों के राडार बता देते हैं कि ये वाली चीज हमारे इस क्षेत्र में गिरने वाली है या हमारे तरफ तेजी से आ रही है। तो स्थल या सतह से ऊपर अगर किसी वस्तु का पता करना हो तो हम लोग राडार का यूज करते हैं। और जो राडार होता है वो रेडियो तरंगों का प्रयोग करता है। याद रखिएगा, राडार किस तरंगों का प्रयोग करता है? राडार रेडियो तरंगों का प्रयोग करता है। राडार रेडियो तरंगों का प्रयोग करता है। लाइक में कमी नहीं होनी चाहिए, शेयर में कमी नहीं होनी चाहिए, बाकी पढ़ाने में कोई कमी नहीं होगी, इस बात की गारंटी हम दे रहे हैं आपको। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शक्ति की भौतिक मात्रा की विमा क्या है? शक्ति की सबसे पहले यह समझिए कि शक्ति होती क्या है। हे मां शक्ति, हे मां शक्ति, ठीक है ना, शक्ति दे मां, ऐसे सुना होगा ना आपने। तो पावर, पावर, डॉक्टर जयकाल सुना है, पावर। तो शक्ति होती क्या है? आप कोई कार्य कितनी देर में करते हैं वो आपकी क्षमता या आपकी पावर या आपकी वो शक्ति कहलाती है। तो कार्य करने की दर को, कार्य करने की दर को, कार्य करने की दर को क्या कहते हैं बच्चों? शक्ति कहते हैं। दर का मतलब क्या होता है? समय, अर्थात कार्य बटा समय, अर्थात बच्चों कार्य बटा समय। और आपको पता है कार्य की बात करा जाए तो कार्य होता है बल इंटू बल की दिशा में विस्थापन। कार्य क्या होता है? बल इंटू बल की दिशा में विस्थापन, और समय हो जाएगा बटा क्या हो जाएगा? समय हो जाएगा। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमको पता है कि बल का विमा क्या होती है, बल की विमा क्या होती है? M L T minus two. क्या होती है बेटा? एम एल टी माइनस टू होती है, ये तो हम लोग को पहले से पता है, है ना। और समय को हम लोग टी से डिनोट करते हैं, तो ये हो गया M L T minus two. और विस्थापन, विस्थापन में क्या ले लेंगे हम लोग? एल ले लेंगे। और फिर क्या है, यहाँ पे नीचे समय है तो यहाँ पे समय कर दिया, यहाँ पे क्या कर दिया बच्चों? समय कर दिया। बताइए कोई दिक्कत क्या? M L T minus two into L upon क्या कर दिया बच्चे हमने? टी कर दिया। अब बताओ ये एल का हो जाएगा एल और टी ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा माइनस थ्री। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं? हम लोग लिख सकते हैं M L two T minus three, M one L two T minus three, यानी ये हो जाएगा M one L two T minus three. बात समझ में आ रही है? हाँ बिल्कुल सही, बी इसका बिल्कुल सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, दृष्टि वैषम्य को किस लेंस से दूर किया जाता है? दृष्टि वैषम्य में होता क्या है इसको समझ लीजिए, है ना। एक जैसे कि होता है निकट दृष्टि दोष, एक क्या होता है? निकट दृष्टि दोष होता है, इसको हम लोग कहते हैं मायोपिया। याद रखिएगा निकट दृष्टि दोष को कहते हैं मायोपिया, ठीक है ना, मायोपिया पहला प्रश्न। फिर होता है दूर दृष्टि दोष, फिर क्या होता है? दूर दृष्टि दोष होता है। और जो दूर दृष्टि दोष होता है उसको कहते हैं हाइपरमेट्रोपिया। इसे क्या कहते हैं? हाइपरमेट्रोपिया, ठीक है ना, हाइपरमेट्रोपिया। फिर आपका होता है एस्टिग्मेटिज्म। क्या होता है बच्चों? एस्टिग्मेटिज्म होता है जिसको कहते हैं दृष्टि वैषम्य, दृष्टि वैषम्य, है ना, दृष्टि वैषम्य, इसको कहते हैं एस्टिग्मेटिज्म। क्या होता है? एस्टिग्मेटिज्म, है ना। ये एस्टिग्मेटिज्म बच्चों उन लोगों को होता है जो अपनी आंखों का गलत प्रयोग करते हैं। आप कहेंगे सर जी आंखों का गलत प्रयोग कैसे करेंगे? जो व्यक्ति नहीं, कभी तुमने देखा होगा कि जैसे कि तुम अपनी गर्लफ्रेंड का वेट कर रहे हो उसके घर के आगे, है ना, और घर के आगे ऐसे खड़े हुए देख रहे हो, तो आप क्या करते हो? क्षैतिज देखते हो या ऊर्ध्वाधर देखते हो, ऐसे तो करते हो ऐसे, और कभी अचानक से उसके पापा आ गए तो ऐसे कर दिया, हाँ। यहाँ पे कोई लड़की ऐसे जाती है तो हम लोग क्या करते हैं, तुम लोग, तुम लोग नहीं, हम लोग नहीं, तुम लोग क्या करते हो, ऐसे एक टकटकी निगाह से ऐसे करते करते अपनी मुंडी सीधे रखते हो और आंखें टेढ़ी कर लेते हो। तो उन्हीं के साथ ये दिक्कत आती है कि एस्टिग्मेटिज्म क्या होता है कि जो रोगी होता है वो क्षैतिज, है ना, और ऊर्ध्वाधर नहीं देख पाता, क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर देख नहीं पाता। बात समझ में आ रही है? क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर नहीं देख पाता, और इसको दूर करने के लिए सिलेंड्रिकल लेंस का प्रयोग किया जाता है।
बेलनाकार लेंस का प्रयोग किया जाता है एस्टिग्मेटिज्म को दूर करने के लिए, एस्टिग्मेटिज्म को दूर करने के लिए। समझ में आ गया। इसके बाद मायोपिया, मायोपिया को निकट दृष्टि को दोष कहते हैं। देखो दूर का हमने ऊ चुराया और ऊ का हमने कर दिया उत्तल, ऊ चुराया और ऊ का क्या कर दिया उत्तल, यानी दूर दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। दूर दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, है ना। फिर बचा क्या, अवतल, तो निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं, अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। यही अगर हम लोग बात करें दर्पण की, यही हम लोग अगर बात करें दर्पण की, तो आप देखिएगा कि अवतल दर्पण क्या करता है, अवतल दर्पण क्या करता है, छोटी चीजों को बड़ी दिखाता है। छोटी चीजों को क्या करता है बच्चों, छोटी चीजों को बड़ी करके दिखाता है, छोटी चीजों को बड़ी करके दिखाता है। जैसे कि आप किसी डेंटिस्ट के पास चले जाइए, डेंटिस्ट क्या करेगा, अपना एक लेंस निकालेगा, आपके दांतों को देखेगा, बड़ा बड़ा दिखता है। या कान वाले डॉक्टर के पास चले जाइए, है ना। तो आप जो चिकित्सा क्षेत्र में जाते हैं, जब आप क्या जाते हैं बच्चों, चिकित्सा क्षेत्र में जाते हैं, चाहे आंख वाले डॉक्टर के पास चले जाइए, नाक वाले डॉक्टर के पास चले जाइए, थ्रोट वाले के पास चले जाइए, है ना, या फिर ईएनटी डॉक्टर के पास चले जाइए या डेंटिस्ट के पास चले जाइए, तो बड़ा दिखाने के लिए अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं, है ना। लेकिन, लेकिन क्या होता है, कई सारी चीजों को छोटे में दिखाना है तो उसका उल्टा क्या, उत्तल दर्पण का प्रयोग कर सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा फ्रिंक विटल द्वारा निम्न में से किसका आविष्कार किया गया था? तो फ्रिंक विटल ने, सोचो अगर ये प्रश्न पेपर में आएंगे तो आपसे हिलेंगे कि नहीं हिलेंगे। अब कोई ये नहीं कहेगा सर जी ये तो पुलिस में पेपर में आएगा ही नहीं, कांस्टेबल के पेपर में आया है 2018 में, कांस्टेबल के पेपर में 2018 में शिफ्ट 2 में आया है। अब सोचो, जल्दी बताओ फटाक से, है भैया। अब सोचो आप ही लोग कि कांस्टेबल के पेपर में ऐसे अच्छे अच्छे प्रश्न आए हैं, उड़ा पाओगे नहीं उड़ा पाओगे? याद कर लो जेट इंजन, जेट इंजन जो है वो रॉकेट के सिद्धांत पर ही काम करता है, और रॉकेट किस सिद्धांत पे काम करता है? संवेग संरक्षण के सिद्धांत पे काम करता है। तो यह भी, यह भी रॉकेट के सिद्धांत पर काम करता है, रॉकेट के सिद्धांत पर काम करता है। और रॉकेट किस सिद्धांत पे काम करता है बच्चों? तो आप कहेंगे संवेग संरक्षण का सिद्धांत। क्या कहेंगे लाडलो? संवेग संरक्षण का सिद्धांत। अब बताइए जरा सा, जो संवेग संरक्षण का सिद्धांत है वो न्यूटन की गति का कौन सा नियम है? ये गति का, ये न्यूटन के गति का कौन सा नियम है, कोई बताएगा? और न्यूटन के गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है?
न्यूटन के गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है, इसके बाद द्वितीय नियम क्या कहलाता है, न्यूटन की गति का द्वितीय नियम क्या कहलाता है, इसके बाद न्यूटन का गति का तृतीय नियम क्या कहलाता है, है ना। ऐसे भी प्रश्न आपके पेपर में पूछे जाएंगे। तो गति का प्रथम नियम कहलाता है लॉ ऑफ इनर्शिया, यानी जड़त्व का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया, जड़त्व का नियम। दूसरा क्या कहलाता है, यही वाला आपका कौन सा, संवेग संरक्षण का नियम। क्या कहलाता है बच्चों, संवेग संरक्षण का नियम कहलाता है। तो ये हो गया इसका। और तीसरा क्या हो जाएगा, तीसरा हो जाएगा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। तीसरा क्या हो जाएगा लाडलो, तीसरा हो जाएगा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। तो ये तीसरा हो जाएगा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, है ना। तो यहां तक आपको बातें समझ में आ जाएंगी। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई, अगला क्वेश्चन देख लो जल्दी से। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा दांतों की, यानी दांतों का जो डॉक्टर होता है वो कौन सा दर्पण यूज करता है। अभी तो हम लोगों ने बात करी कि छोटी चीजों को बड़ा दिखाने के लिए अवतल दर्पण होगा, है ना, और छोट और बहुत सारी चीजों को छोटा दिखाने के लिए, है ना, मतलब बड़ी चीजों को क्या है बच्चों, बड़ी चीजों को छोटा दिखाने के लिए ये क्या है, ये है आपका उत्तल दर्पण। ये क्या है आपका उत्तल दर्पण, समझ में आ गया। और ये छोटी चीज को बड़ा दिखाने के लिए कौन सा है भैया, ये हो गया आपका अवतल दर्पण। सिंपल सी बात है। अगला क्वेश्चन कह रहा है भारतीय वैज्ञानिक एवं भौतिक विज्ञान के प्रोफेसर डैश ने संगीत के प्रति अपने गहरे प्यार के कारण वर्ष 1921 में लंदन की रॉयल सोसाइटी के समक्ष तार के संगीत उपकरणों के सिद्धांत पर शोध पत्र प्रस्तुत किया था। वो व्यक्ति कौन था? तो आप कहेंगे वो व्यक्ति था सीवी रमन। वो व्यक्ति कौन थे बच्चे? वो व्यक्ति थे आपके सीवी रमन। सोचिए, आप सोचिए किस पेपर में आया है। अरे बाप रे बाप, UP POLICE CONSTABLE में एक पेपर में आया। सोचिए बच्चों, पुलिस कांस्टेबल में एक क्वेश्चन पेपर में आया और आप ये कर पाते क्या? आप खुद ही सोचो, ये आप कर पाते? आप कहेंगे सर जी हमसे तो नहीं हो पाता, हमसे तो नहीं हो पाता। और सीवी रमन की स्मृति में ही, है ना, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? सीवी रमन की ही स्मृति में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। ये भी बहुत लोग को नहीं पता होगा, है ना। और कब मनाया जाता है बच्चों? आप कह देंगे 28 फरवरी को मनाया जाता है। 28 फरवरी को इन्होंने क्या दिया था? रमन प्रभाव दिया था, रमन इफेक्ट दिया था। इसके लिए इन्हें 1930 का, 1930 का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला था। 1930 का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला था, भौतिकी का नोबेल पुरस्कार। अच्छा, भारत में अंतरिक्ष विज्ञान के पिता कौन है?
भारत में अंतरिक्ष विज्ञान के पिता कौन है? <coughs> भारत में अंतरिक्ष विज्ञान के पिता, भारत में अंतरिक्ष विज्ञान के पिता कौन है? तो आप कहेंगे विक्रम साराभाई। अब विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र है कहां पर? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहां पर स्थित है? तो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर त्रिवेंद्रम में बना हुआ है। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहां पर है? त्रिवेंद्रम यानी कि केरल में है। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर त्रिवेंद्रम केरल में है। भारत में परमाणु विज्ञान के जनक कौन है बच्चों, जल्दी बताओ, भारत में परमाणु विज्ञान के जनक कौन है? तो आप कहेंगे होमी जहांगीर भाभा। भारत में परमाणु विज्ञान के जनक, भारत में परमाणु विज्ञान के जनक कौन है? तो आप कहेंगे होमी जहांगीर भाभा। इसके बाद अगला question, Bhabha atomic research centre कहां पर स्थित है? BARC. Bhabha atomic research centre कहां पर बनाया गया है? तो आप कह देंगे ट्राम्बे महाराष्ट्र में। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर कहां पर है? ट्रॉम्बे महाराष्ट्र में है। हो गया। चलिए, तो मुझे नहीं लगता है कि इससे ज्यादा एक्सप्लेनेशन आपको चाहिए, क्योंकि पूरी साइंस अगर हमको खत्म करनी है, अगर हमको पूरी साइंस खत्म करनी है तो कम से कम कुछ नहीं तो है ना हमको तीन घंटे से चार घंटे लगातार पढ़ाना पड़ेगा बढ़िया से, ठीक है ना। अगला, प्रकाश वर्ष किसका मापन करता है, है ना। कुछ ऐसे हल्के क्वेश्चन भी आते हैं, ये भी कांस्टेबल के पेपर में आया है। तो एक वर्ष में, एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा, एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा द्वारा निर्वात में, एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा निर्वात में चली गई दूरी, निर्वात में चली गई दूरी, एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा निर्वात में चली गई दूरी को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों? प्रकाश वर्ष कहते हैं, प्रकाश वर्ष कहते हैं। अर्थात क्या चली गई है? दूरी। क्या चली गई है? दूरी। अब देखो एक बच्चा कह रहा है एनर्जी का मात्रक है, अब कुछ लोग कह रहे हैं ऊर्जा ऊर्जा, हे भगवान इन लोग को सद्बुद्धि देना, हे प्रभु इनको सद्बुद्धि दो, है ना। ये लोग कैसे अपनी परीक्षा का पास करेंगे, है ना। कोई बात नहीं, हमारे साथ लगे रहिए, हम आपको आपके मंजिल तक पहुंचा कर ही मानेंगे, ठीक है ना। हमारे साथ लगे रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो किसका मात्रक है बच्चों? दूरी का मात्रक है, ठीक है ना। और एक साल में प्रकाश कितनी दूरी तय करेगा? तो आप कहेंगे nine point four six into ten की power fifteen metre, nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर। अब यहां पर एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या है? अब यहां पर एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या है और कौन से क्वेश्चन पेपर में पूछे जा सकते हैं? तो आप कहेंगे दूरी का सबसे बड़ा मात्रक क्या है?
दूरी का सबसे बड़ा मात्रक, दूरी का सबसे बड़ा मात्रक, तो आप क्या बताएंगे? दूरी का सबसे बड़ा मात्रक है बच्चों पारसेक। दूरी का सबसे बड़ा मात्रक है पारसेक, और एक पारसेक में 3.26 प्रकाश वर्ष होते हैं। एक पारसेक में 3.26 लाइट ईयर, 3.26 प्रकाश वर्ष होते हैं। तो ये किसका मात्रक हो जाएगा? तो आप कहेंगे दूरी का मात्रक हो जाएगा सर। किसका मात्रक हो जाएगा? दूरी का मात्रक। तो प्रकाश वर्ष बच्चों किसका मात्रक होगा? तो आप कहेंगे सर जी दूरी का मात्रक होगा। तो ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। और अन्य एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की बात की जाए, अन्य एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की, कि यहां पर पूछा जाएगा प्रकाश की चाल बताइए। यहां पर प्रश्न पूछा जाएगा प्रकाश की चाल बताइए। तो सबसे पहला क्वेश्चन कि प्रकाश की चाल सबसे ज्यादा किसमें होगी? तो प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है, प्रकाश की चाल सर्वाधिक किसमें होती है? निर्वात में, वैक्यूम में सबसे ज्यादा प्रकाश की चाल होती है, है ना। अगर हम लोग पूछें कि कितनी होती है तो आप कहेंगे थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, यानी कि तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड, यानी एक सेकेंड में प्रकाश निर्वात में तीन लाख किलोमीटर जा सकता है, तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड। और थ्री इंटू टेन की पावर अगर मीटर में बात की जाए तो टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। और यहीं पर प्रश्न पूछा जाता है, अगले प्रश्न होंगे कि कांच में कितनी होती है और जल में कितनी होती है। इसके अलावा और किसी में पेपर में इसके अलावा कुछ नहीं आएगा। तो कांच में कितनी होती है? टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। और जल में कितनी होती है? Two point two five into ten की power eight metre per second, two point two five into ten की पावर एट मीटर पर सेकेंड। बताओ यहां तक याद रहेगी बातें सब लोगों को? यहां तक तो क्लास समझ में आई? सब लोग बताएं बच्चों, सब लोग यस सर बोले, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? कोई ऐसा तो नहीं, बहुत सारे लोग तो थंबनेल देख कर ही भाग गए होंगे। देखिए मैं आपको बता देता हूं कि यूपी पुलिस में, यूपी पुलिस में 180 क्वेश्चन, 180 क्वेश्चन ज्योग्राफी से पूछे गए, 180 क्वेश्चन ज्योग्राफी से पूछे गए, 280 क्वेश्चन हिस्ट्री से पूछे गए हैं और 190 क्वेश्चन साइंस से पूछे गए हैं। समझ रहे हो ना? तो साइंस से भी उतने ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जितने हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी से पूछे गए हैं, करंट अफेयर से पूछे गए हैं। लेकिन लोग साइंस को छोड़ देते हैं क्योंकि जो आर्ट साइड वाले होते हैं वो तो पहले ही डरे रहते हैं, है ना। लेकिन अगर आप हमसे पढ़ेंगे तो विश्वास मानिए आपको मैं समझा ले जाऊंगा।
अगर आप हमसे पढ़ेंगे, हमारे साथ रुकेंगे तो मैं आपको समझा ले जाऊंगा बच्चों, इस बात की गारंटी देता हूं, ठीक है ना। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। खैर, निम्न में से कौन एक वैज्ञानिक होने के साथ साथ एक महान उद्योगपति थे और जिन्होंने भारत में कई उद्योगों की स्थापना भी की थी? तो भारत में कई उद्योगों की स्थापना की थी, तो विक्रम साराभाई। और आप देखेंगे विक्रम साराभाई के पिताजी का नाम था अंबालाल साराभाई, पिताजी का नाम था अंबालाल साराभाई। अगर आपने हमसे इतिहास पढ़ी होगी तो हमने आपको बताया था एक क्वेश्चन जब गांधी जी पढ़ा रहे थे तो गांधी जी का एक सत्याग्रह आपने सुना होगा, अहमदाबाद मिल सत्याग्रह। याद कीजिए, अहमदाबाद मिल सत्याग्रह याद है आपको? तो अहमदाबाद मिल सत्याग्रह में मिल का मालिक कौन था? सारे उद्योगों का मालिक अंबालाल साराभाई ही तो थे। सारे उद्योगों के मालिक क्या थे बच्चों? अंबालाल साराभाई तो थे। हाँ कुमार शांति जी बिल्कुल, हम यहाँ पर यूट्यूब पर सिर्फ इसलिए तो पढ़ा रहे हैं ताकि आप पेड बैच अच्छे से हमारा ज्वाइन करें, है ना, और वहां पे सिलेबस को कंप्लीट करें और यहाँ से हम लोगों के प्रैक्टिस करें। तो हम लोग प्रैक्टिस जो है वो यूट्यूब पे कराते हैं, लोग तो प्रैक्टिस बैच भी लाते हैं, लेकिन हम प्रैक्टिस आपको यूट्यूब पे कराते हैं, सिलेबस आपका पूरा किसमें, एप्लीकेशन में करवा देते हैं, ठीक है ना। हाँ भैया पीडीएफ मिलता है। आगे बढ़ते हैं, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? विक्रम साराभाई हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। फॉरेनहाइट में जल का क्वथनांक कितना होता है? फॉरेनहाइट में जल का क्वथनांक कितना होता है? क्वथनांक का मतलब समझते हो ना कि जब पानी उबल कर भाप में बदलना शुरू हो जाए, जब पानी उबल कर भाप में बदलना शुरू हो जाए तो उसको हम लोग जल का क्वथनांक कहते हैं। तो आप क्या है भैया, पानी कितने डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं उबल सकता, है ना? तो आप कहेंगे 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं उबल सकता। तो आप 100 डिग्री सेल्सियस को फॉरेनहाइट में लगभग लगभग कन्वर्ट कर लो, तो आपका उत्तर क्या आ जाएगा? लगभग लगभग आपका 212 फॉरेनहाइट आ जाएगा। जैसा कि आपको मैं बता देता हूं, सी बटा कितना होता है? 100 होता है। आर बटा क्या होता है? 80 होता है। F माइनस थर्टी टू बाई कितना होता है? 180 होता है। K माइनस दो सौ तिहत्तर बटा क्या होता है? 100 होता है। अब देखो हमें निकालना किसका है? फॉरेनहाइट का निकालना है, तो हमें सेल्सियस का मान पता है, सेल्सियस का मान पता है, सेल्सियस में हो गया 100 बटा 100, है ना, और ये हो गया F minus thirty two by one eighty, one eighty, सौ से सौ चला गया, तो F बराबर क्या हो जाएगा? 180 और प्लस 32, तो ये कितना हो जाएगा? 212। कितना हो जाएगा? 212। इसीलिए तो मैंने 212 लिखा हुआ है यहाँ पे, है कि नहीं? इसीलिए मैंने क्या लिखा है बच्चे, 212 लिखा है। और अगर केल्विन का पूछता, केल्विन का पूछता तो 373 कर देते, केल्विन का पूछता जल का क्वथनांक तो 373 कर देते, रीमर का पूछता, रीमर पैमाने का तो हम लोग 80 डिग्री, 80 डिग्री कर देते, और सेल्सियस का पूछता तो हम लोग 100 कर देते, सेल्सियस का पूछता तो हम लोग 100 कर देते। आसान सा था, आसान है। कोई दिक्कत है बच्चों बताओ, कोई दिक्कत है? मजा आ रही कि नहीं आ रही? कोई दिक्कत तो नहीं होगी। हाँ, हम लोग को पता है 100 डिग्री सेल्सियस से पानी ऊपर नहीं जा सकता, तो 100 डिग्री हमें मान के चलना है। तो हम लोग जानते हैं सिंपल सिंपल ये पूछ रहा है कि फॉरेनहाइट का अधिकतम मान कितना होता है, तो आप जानते हैं 212, काम खत्म, पैसा हजम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। डैश का प्रयोग हवा के बल और वेग को मापने में किया जाता है। तो आप बहुत आसान सा क्वेश्चन फिर बता रहा है, स्पीडोमीटर, लैक्टोमीटर, थर्मामीटर या एनिमोमीटर। तो क्या करेंगे, हवा के बल और वेग को मापने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, हवा। तो आप कहेंगे हवा का, हवा का वेग यानी हवा की गति, वायु की गति मापने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, तो आप कहेंगे सर जी सिंपल सिंपल एनिमोमीटर का प्रयोग करते हैं। और ताप मापने के लिए हम लोग किसका करते हैं, थर्मामीटर। और दूध का घनत्व नापने के लिए किसका करते हैं, तो आप कहेंगे सर जी लैक्टोमीटर, है ना। इसमें कौन सा बढ़िया क्वेश्चन नहीं था ये। और अगर हमसे पूछा जाए वाहनों का वेग, वाहनों का वेग, है ना, चलिए बताइए वाहनों का वेग स्पीडोमीटर, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, एनिमोमीटर, है ना। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, एनिमोमीटर। आपको मैंने कितनी बार बताया कैसे याद करते हैं। हाइड्रो का मतलब होता है पानी, हाइड्रो का मतलब होता है पानी। फिर इसके बाद हाइग्रो का मतलब होता है जल, हाइग्रो का मतलब होता है जल। जीरो का मतलब होता है रेगिस्तान, जीरो का मतलब क्या होता है, रेगिस्तान। जीरो का मतलब होता है रेगिस्तान। इसके बाद है ना, इसके बाद अगला एनिमो का मतलब होता है हवा। एनिमो का मतलब क्या होता है बच्चों, एनिमो का मतलब होता है हवा, है ना। इसके बैरो का मतलब या बार का मतलब क्या होता है, वायुमंडलीय दाब, वायुमंडलीय दाब। ऐसे करके लैक्ट का मतलब क्या होता है, दूध। लैक्ट का मतलब क्या होता है बच्चों, दूध होता है। जैसे बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं कि बताइए दूध का घनत्व किससे मापते हैं या दूध की शुद्धता किससे नापते हैं, तो आपने बता दिया लैक्टोमीटर से नापते हैं। दूध में पाया जाने वाला, दूध में पाया जाने वाला अम्ल कौन सा है, तो आपने कहा सर जी लैक्टिक अम्ल है। दूध में पाया जाने वाला अम्ल कौन सा है, लैक्टिक अम्ल है। दूध में कौन सा जीवाणु पाया जाता है, दूध में कौन सा जीवाणु पाया जाता है जो दूध को दही में बदल देता है, तो आप कहेंगे सर जी लैक्टोबैसिलस, क्या कर देंगे, लैक्टोबैसिलस कर देंगे। तो देखो आसानी से सारी चीजें आपको हो जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? डेविड गॉगिंस। शायद आपको पता नहीं है, हमारी क्लास करने का कुछ रूल है ना, कि एक कमेंट को कई बार नहीं बोलोगे। आपको आंसर आता तो करो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, मैं आता भी तो नहीं आता है। आंसर आता है तो करो, नहीं आता मत करो। जब मैं पढ़ा लूं इसके बाद लास्ट तक जो रुकेगा उसकी समस्या का समाधान किया जाएगा कि पीडीएफ कहाँ मिलेगा, बैच कैसे मिलेगा, क्या कैसे मिलेगा। इसके लिए हम बीच में क्लास में मत टोको, लास्ट में हमसे पूछना, लास्ट में हम आपको 10 मिनट आपसे बात करके ही जाएंगे सब लोगों से, है ना। फिर कितने रुपए का बैच है, बैच में कौन पढ़ाएगा, वो सब मैं आपको बता दूंगा, है ना। अभी पढ़ा रहा हूं, अभी पढ़ लीजिए। चलिए, कह रहा है विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? तो लोहा, सिलिकॉन, कॉपर और सिरामिक। तो आपको पता है कि सब विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है चांदी। विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है चांदी, है ना। लेकिन अगर आपको चांदी ना मिले, है ना, अगर आपको चांदी ना मिले तो आप क्या लगा देंगे? तांबा लगा दीजिए। जब आपको चांदी ना मिले तब आप क्या लगा दीजिए? तांबा लगा दीजिए। और तांबा भी ना मिले तब और गरीब हो तो एल्यूमिनियम लगा दीजिए। तो सबसे अच्छा चालक कौन सा होगा? चांदी। नहीं, चांदी बहुत महंगी होती है और चांदी की डाल पर सोने का मोर होता है, है ना। चलिए, तो इनमें से पूछा जाए तो कॉपर यानी कि तांबा लगा सकते हैं। इनमें से पूछा जाए तो कॉपर यानी कि तांबा। अब कुछ क्वेश्चन इससे कर लेते हैं। चांदी का अयस्क क्या होता है? अर्जेंटाइट। चांदी का अयस्क क्या होता है लाडलो? अर्जेंटाइट होता है। तांबा, तांबा मनुष्य ने सबसे पहले कौन सी धातु का प्रयोग किया? मनुष्य ने सर्वप्रथम इसी धातु का प्रयोग किया था। मनुष्य ने सर्वप्रथम इसी धातु का प्रयोग किया था। किस धातु का? तो आप कह देंगे तांबे का। मनुष्य ने सर्वप्रथम तांबे का ही प्रयोग किया था। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, आयरन का अयस्क कौन कौन सा है, यानी कौन कौन से और इसके आयरन के हैं? तो आप कहेंगे, अच्छा बताइए, एक प्रश्न पूछा जाता है, लोहे का सबसे शुद्धतम रूप कौन सा है? लोहे का शुद्धतम रूप क्या है? कोई बताएगा लोहे का शुद्धतम रूप क्या है? जल्दी बताओ बच्चों। लोहे का शुद्धतम रूप तो एक होता है पिटवा लोहा, है ना, और एक होता है ढलवा लोहा। तो बताइए इनमें से कौन सा आंसर आएगा? जल्दी बताओ इसमें से कौन सा आंसर आएगा। प्रश्न पूछा गया है कितनी बार कि लोहे का शुद्धतम रूप कौन सा है, तो जब तक पीटोगे नहीं कायदे से तब तक शुद्ध रूप मिलेगा नहीं, तो पीट पीट के बना लेंगे। तो लोहे का शुद्धतम रूप कौन सा है? पिटवा लोहा है, ना कि ढलवा लोहा, है ना। अब आयरन के अयस्क कौन कौन से हैं? हेमेटाइट, Haematite, magnetite, haematite, magnetite, pyrolusite, pyrolusite, siderite, siderite, ये सब क्या है भैया? ये सब लोहे के अयस्क हैं। अगर आपसे जब केमिस्ट्री पढ़ाएंगे तो केमिस्ट्री में अभी केमिस्ट्री के क्वेश्चन आएंगे तो उसमें पूछा जाता है कि लोहे में यदि जंग लग जाए, प्रश्न पूछा जाता है यदि लोहे में जंग लग जाए तो लोहे का भार बढ़ेगा कि घटेगा? यदि जंग लग जाए, यदि लोहे में जंग लग जाए तो नंबर एक भार बढ़ेगा, नंबर दो भार घटेगा। जल्दी बताओ, भार बढ़ेगा कि भार घटेगा? स्पीड से बताओ बच्चों। यदि लोहे में जंग लग जाए तो लोहे के भार में क्या आती है? कमी आती है कि लोहे के भार में वृद्धि होती है? जल्दी बताओ कौन सबसे पहले आंसर देगा। दिल उड़ाते रहो, है ना, लोगों को शेयर करते रहो, सब्सक्राइब करते रहो। मुझे लग रहा है साइंस पढ़ने में तुम लोग का मन नहीं लग रहा, जिसका जिसका साइंस पढ़ने में मन नहीं लग रहा बता दो, तो हम एक घंटे की क्लास तो करके खत्म कर देते हैं, है ना भाई। तुमको मन नहीं लगेगा तो हम भी नहीं पढ़ाएंगे, है ना। अब किसी का आंसर आया है बढ़ेगा, किसी का आंसर आया है घटेगा। तो भैया लोहे में जंग लगेगी तो आयरन ऑक्साइड यानी ऑक्साइड उसमें बढ़ेगा ना, ऑक्साइड जब बढ़ेगा तो सिंपल सी बात है, है ना, लोहे का भार भी बढ़ेगा। ऐसे ही एक और क्वेश्चन आपसे पूछता है, तुम लोग उसका भी आंसर गलत करोगे तो सबका आंसर गलत है। रेनू घटेगा, श्वेता घटेगा, नीतू बढ़ेगा, है ना, सबका आंसर किसी मतलब 50% लोगों ने आंसर दिया है घटेगा, 50% लोगों ने दिया है बढ़ेगा। तो आंसर इसका है लोहे में जंग लगने से लोहे का भार बढ़ जाता है। वैसे एक और क्वेश्चन पूछते हैं, यदि यदि मैं एक तराजू पे खड़ा हो जाऊं, सुनिएगा बच्चों, है, यदि मैं एक तराजू पर खड़ा हो जाऊं और खूब तेज सांस ले लूं और फिर सांस रोक लूं, है ना, तो अगर मैं एक तराजू पर खड़ा हो जाऊं और मैं खूब तेज सांस ले लूं और सांस रोक कर खड़ा हो जाऊं तो मेरा वजन तराजू पर बढ़ जाएगा कि घट जाएगा? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, देखते हैं कौन कौन बता पाएगा। यदि मैं एक तराजू पर खड़ा हो जाऊं और अपनी सांस को खींचकर, है ना, रोक लूं तो बताइए मेरा वजन बढ़ाएगा कि घटेगा? तो आपका उत्तर आएगा, सोच लिया आप लोगों ने, आंसर आएगा बढ़ेगा। पूछो कैसे? क्योंकि हमने वायु अंदर ले ली है ना, तो वायु जब अंदर ले ली, एक लीटर वायु का वजन 1.225 ग्राम होता है, समझे ना, एक लीटर वायु का वजन 1.225 ग्राम होता है, यानी हमारे वजन में 1.225 ग्राम बढ़ गया। समझ में आया क्या?
हाँ, वजन बढ़ेगा और घनत्व क्या हो जाएगा? घट जाएगा। अंतरिक्ष में भारत का पहला उपग्रह कौन सा भेजा गया था? भारत का पहला उपग्रह था आर्यभट्ट। भारत का पहला उपग्रह था आर्यभट्ट, जो हम लोगों ने 1975 में भेजा था। याद रखिएगा, भारत का पहला उपग्रह कौन सा था? आर्यभट्ट था, जो हम लोगों ने कब भेजा था? 19 अप्रैल 1975 में भेजा था। और इसमें किसकी सहायता ली थी? इसमें हमने रशिया की सहायता ली थी। और हम लोग ने क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन से रॉकेट से भेजा गया था? कॉस्मोस रॉकेट से भेजा गया था। कॉस्मोस रॉकेट से बच्चों इसको भेजा गया था। तो इसको 19 अप्रैल 19 अप्रैल 1975 को भेजा गया था। 19 अप्रैल 1975 को भेजा गया था। इसका वजन मात्र 360 किलोग्राम था, 360 किलोग्राम था। और इसको कॉस्मोस नाम के रॉकेट से, इसको कॉस्मोस नाम के रॉकेट से यूएसएसआर की मदद से भेजा था हम लोगों ने। क्लियर है? और जो एप्पल था वो भारत का पहला संचार उपग्रह है। भारत का पहला संचार उपग्रह है। भारत का पहला संचार उपग्रह, भारत का पहला संचार उपग्रह कौन सा था? आप कहेंगे एप्पल था। याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, ध्वनि मापक इकाई को क्या कहते हैं? यानी ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है? तो आप कहेंगे सर जी देखिए, बल का मात्रक तो आपने खुद ही बताया है न्यूटन है, फॉरेनहाइट तापमान मापने की इकाई है, और कैलोरी क्या है? ऊष्मा की इकाई है। ऊष्मा की इकाई क्या है बच्चों? कैलोरी है। तो सिर्फ एक ही बचता है डेसिबल, एक ही बचता है डेसिबल, है ना। ये बेल का दसवां भाग है, बेल का दसवां भाग है, बल का दसवां भाग होता है डेसिबल। क्लियर है? डेसिबल। यहां तक आपको बात समझ में आई? इतनी बात आपको समझ में आ रही ना? तो चलिए यहीं तक आपको रखते हैं। तो बेल का दसवां भाग, तो कभी-कभी डेसिबल ना आकर बेल आ जाएगा तो आप कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अच्छा छोटी सी एक बात पूछते हैं, इन्नी सी हंसी और इन्नी सी खुशी, ठीक है ना? तो आप बताएंगे ना। चलिए अब देखो बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं और अब बहुत सारे लोगों का फटाफट आंसर भी आ रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन बताइए, ध्वनि, ध्वनि का पतला या मोटा होना, ध्वनि का पतला या मोटा होना किस पर निर्भर करता है? ध्वनि का पतला या मोटा होना किस बात पर निर्भर करता है या किस पर निर्भर करता है? किस पर निर्भर करता है? जैसा कि मेरी आवाज क्या है? मोटी है, लेकिन अगर लड़की की आवाज की बात बताई जाए तो क्या होगी? पतली होगी।
लड़कों की आवाज क्या होती है? थोड़ी सी मोटी होती है, जैसे शेर की दहाड़ मोटी होती है, है ना, और मच्छर की भिनभिनाहट पतली होती है। तो ध्वनि का पतला या मोटा होना किस पर निर्भर करता है? तो आप कह देंगे तारत्व पर। किस पर निर्भर करता है? तारत्व पर निर्भर करता है। इसे कहते हैं पिच। इसे क्या कहते हैं? पिच पर निर्भर करता है। जिसका तारत्व ज्यादा होगा उसकी आवाज पतली होगी और जिसका तारत्व कम होगा उसकी आवाज मोटी होगी। यानी शेर की दहाड़ और मच्छर की भिनभिनाहट में, शेर की दहाड़ और मच्छर की भिनभिनाहट में किसका तारत्व ज्यादा है? तो किसका तारत्व ज्यादा है? मच्छर का तारत्व ज्यादा है, तभी तो उसकी आवाज पी पतली है, है कि नहीं? अगला, अंटार्कटिका जाने वाले पहले प्रथम भारतीय दल के प्रभारी कौन थे? तो आप कह देंगे एस जेड कासिम। क्या थे बच्चों? एस जेड कासिम थे। कौन थे बच्चों? S Z Kasim. Bharat जाने वाले पहले पहले बार जो दल गया था, पहली बार 1981 में जो दल गया था अंटार्कटिका महाद्वीप, वो किसकी अगुवाई में गया था? तो एस जेड कासिम के नेतृत्व में गया था। किसमें गया था बच्चों? एस जेड कासिम के नेतृत्व में गया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। चलिए आगे बात बताई जाए, अगली बात बताई जाए, ठीक है ना। इस क्वेश्चन ने मेरी यादें ताजा कर दी, इस क्वेश्चन ने मेरी यादें ताजा कर दी। अभी बताऊंगा, इससे बहुत बड़ी बात है, है ना। एस जेड कासिम इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब बात करते हैं अंटार्कटिका महाद्वीप की। अंटार्कटिका महाद्वीप की बात करते हैं बच्चों। अगर एक एक बार शेयर हो जाता, अगर क्लास एक एक बार शेयर हो जाता, कल यूपीजी के पढ़ाऊंगा, ठीक है ना। कल आप लोगों की यूपीजी के पढ़ाएंगे, दिल खुश हो जाएगा। यूपीजी की क्लास चलने वाली, कल उत्तर प्रदेश स्पेशल चलेगा। आज का आज का सिलेबस में, आज का शेड्यूल आपका साइंस का लगा था, इसलिए साइंस पढ़ा रहे थे। मैं जानता था कि साइंस में बच्चे आज कम आएंगे, फिर भी मेरा मन नहीं माना। मुझे लगा जब सब कुछ पढ़ाया जीएस में तो साइंस क्यों ना पढ़ाऊं यार, साइंस क्यों ना पढ़ाऊं। लोग बच्चे साइंस से क्यों डरते हैं, क्यों उनको साइंस से डर लगता है कि वो क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं, इसलिए। मैं समझाऊंगा ना क्वेश्चन यार, हम क्वेश्चन समझाएंगे आपको, नहीं आएगा मैं बताऊंगा, आप बताइएगा कोई चीज कैसे होती है मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना, लेकिन आपको आना है। हाँ, अंटार्कटिका महाद्वीप के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले अंटार्कटिका महाद्वीप है कहां पर? जैसे ये है बच्चे पृथ्वी, है ना, तो पृथ्वी पर ऊपर क्या है? ऊपर एक नॉर्थ पोल है और नीचे क्या है बच्चे? साउथ पोल है, है ना। तो नॉर्थ पोल पर आपका आर्कटिक महासागर है। नॉर्थ पोल पर आपका क्या है लाडलो? नॉर्थ पोल पर आपका आर्कटिक महासागर है। नॉर्थ पोल पर आपका आर्कटिक महासागर है और साउथ पोल पर आपका अंटार्कटिक महासागर है। साउथ पोल पर आपका अंटार्कटिक महासागर है।
अंटार्कटिक महासागर है। क्लियर है? अब देखना यहां पर अंटार्कटिका महाद्वीप को हम लोग श्वेत महाद्वीप कहते हैं, क्योंकि ये वर्ष भर, क्योंकि ये वर्ष भर बर्फ से ढका रहता है, क्योंकि ये वर्ष भर बर्फ से ढका रहता है, इसलिए इसका दूसरा नाम है निर्जन महाद्वीप। जन मतलब होता है लोग और निर्जन मतलब जहां लोग ना रह रहे हों। तो अंटार्कटिका महाद्वीप में बहुत कम लोग रहते हैं, बहुत कम लोग रहते हैं, इसलिए इसको लोग निर्जन महाद्वीप कहते हैं। यहां पर आपको एस्किमो जनजाति मिलेगी। कौन सी जनजाति मिलेगी लाडलो? यहां पर आपको एस्किमो जनजाति मिलेगी और एस्किमो जनजाति अपना बर्फ का घर बनाकर रहते हैं, जिसको कहते हैं इग्लू, है ना। इनका गुंबदकार घर रहता है जिसको हम लोग कहते हैं इग्लू कहते हैं। अंटार्कटिका महाद्वीप, अंटार्कटिका महाद्वीप में जो कुत्ते पाए जाते हैं, जो जानवर पाए जाते हैं, जो ये पालते हैं, वो होते हैं रेंडियर। कौन होते हैं बच्चों? वो होते हैं रेंडियर। अंटार्कटिका महाद्वीप विश्व का पांचवां सबसे बड़ा महाद्वीप है, विश्व का पांचवां बड़ा महाद्वीप है, विश्व का पांचवां बड़ा महाद्वीप है। याद रखिएगा, अंटार्कटिका महाद्वीप विश्व का पांचवां बड़ा महाद्वीप है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या expected question, most important question या एक्सपेक्टेड क्वेश्चन कि भारत के रिसर्च स्टेशन कौन-कौन से हैं। भारत के रिसर्च स्टेशन, भारत के अनुसंधान केंद्र जो अंटार्कटिका महाद्वीप पर बनाए गए हैं, तो आपका आंसर आएगा दक्षिण गंगोत्री, दक्षिण गंगोत्री नंबर दो मैत्री, नंबर तीन भारती और नंबर चार हिमाद्री। तो बताइए इनमें से कौन सा रिसर्च स्टेशन, इसमें से कौन सा रिसर्च स्टेशन अंटार्कटिका महाद्वीप में नहीं है? बताओ जल्दी से, इसमें से कौन सा रिसर्च स्टेशन अंटार्कटिका महाद्वीप में नहीं है? ऑप्शन है दक्षिण गंगोत्री, मैत्री, भारती और हिमाद्री। नहीं, भारत ने अंटार्कटिका महाद्वीप में अपने रिसर्च स्टेशन स्थापित कर रखे हैं, जैसा कि आपको पता है। सब कह रहे हैं, एक बच्चे का आंसर है गंगोत्री नहीं होगा। अब लाइन से सबका आंसर आ रहा है सर हिमाद्री नहीं होगा। फिर कुछ लोग कह रहे हैं, कुछ लोग तो रेंडियर उत्तर दे रहे हैं, हैं? अच्छा, कुछ लोग बहुत पीछे चल रहे हैं। अच्छा, तो इसमें से देखिएगा अंटार्कटिका महाद्वीप में हिमाद्री नहीं है। हिमाद्री कहां पर है लाडलो? ये आर्कटिक महासागर में स्थापित है। ये आर्कटिक महासागर में स्थापित भारत का रिसर्च स्टेशन है। बाकी पहला, बाकी तीसरा और दूसरा ये अंटार्कटिका महाद्वीप में है। ये कौन से बच्चों? तो ये वाला नहीं है, ये बाकी क्या है भैया? ये बाकी आपके अंटार्कटिका महाद्वीप में स्थापित रिसर्च स्टेशन है। अंटार्कटिका महाद्वीप में स्थापित रिसर्च स्टेशन है। याद रखेंगे सब लोग।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है रेफ्रिजरेटर में कौन सा गैस का प्रयोग किया जाता है? तो रेफ्रिजरेटर में बड़े, अब देखो यहां पर क्वेश्चन पूछा जाता कि बड़े बड़े रेफ्रिजरेटरों में, बड़े बड़े रेफ्रिजरेटरों में कौन कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो आप कहेंगे बड़े रेफ्रिजरेटरों में अमोनिया का यूज करते हैं, जबकि घरेलू वाले जो होते हैं, जो घर वाले होते हैं, घरेलू वाले, उसमें फ्रियॉन का यूज करते हैं। तो याद रखिएगा जो घर वाले होते हैं उसमें फ्रियॉन का यूज करते हैं और जो बड़े बड़े होते हैं उनमें अमोनिया का यूज करते हैं। बताओ भूलोगे तो नहीं? बताओ भूलोगे तो नहीं? याद रखोगे? चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, ऊर्जा से भरपूर प्रकाश के लिए एलईडी यह वर्तमान तकनीकी है, एलईडी का विस्तृत रूप क्या है? तो यहां पर आप सारी बातें बताइए। सबसे पहले बताइए कि सबसे पहले टीवी आई थी, है ना, उसको हम लोग क्या कहते थे, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है। तो ये बताइए आप हमें एलईडी का फुल फॉर्म भी बता दीजिए, एलसीडी का फुल फॉर्म भी बता दीजिए, एलसीडी का भी बता दीजिए और एलईडी का भी बता दीजिए जल्दी से। तो एलसीडी का क्या होगा? लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। क्या हो जाएगा? लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले हो जाएगा, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले हो जाएगा, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले हो जाएगा एलसीडी का। एलईडी का हो जाएगा light emitting diode, light emitting diode हो जाएगा, लाइट एमिटिंग डायोड हो जाएगा। तो लाइट एमिटिंग डायोड इसका सही उत्तर है। तो एलसीडी समझ में आ गया, एलईडी भी समझ में आ गया। हाँ भैया लाइट एमिटिंग डायोड हो जाएगा, सबका उत्तर आ रहा है। हाँ हाँ सबका उत्तर सही आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये बताओ एमसीबी का फुल फॉर्म क्या होता है? एमसीबी का फुल फॉर्म कोई हमको बताएगा कि एमसीबी का फुल फॉर्म क्या होता है? कोई भी बच्चा बताए एमसीबी का। कहते नहीं है जब पावर ज्यादा आता है, है ना, जब पावर ज्यादा आता है या पावर कम आता है तो एमसीबी गिर जाती है, आपको पता है ना। तो इसे क्या कहते हैं बच्चों? मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। क्या कहते हैं? मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। याद रखोगे, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर कहते हैं। ये फ्रिज से एक क्वेश्चन और भी आया है पेपर में, फ्रिज से एक पेपर में और क्वेश्चन आया है कि फ्रिजों में तापमान को, तापमान को बढ़ाने और घटाने के लिए, तापमान को बढ़ाने और घटाने के लिए, है ना, क्या लगा रहता है, है ना। बचपन, कभी आपने बचपन को याद दिलाएं? थोड़ी सी अगर मैं आपको बचपन की याद दिलाऊं तो आप देखेंगे, आप देखेंगे, है ना, कि हम क्या करते थे कि जब फ्रिज को खोलते और बंद करते थे तो हम ये देखते थे कि इसकी लाइट कब बंद होती है, है ना। जब फ्रिज खोला और फिर हमने बंद किया तो हमने देखा इसकी लाइट कब बंद होती है, तो पता चला फ्रिज के पास ऐसे एक बटन निकला रहता था, जैसे फ्रिज बंद करते थे तो वो दब जाता था, तो लाइट बंद हो जाती थी।
है कि नहीं? तो ये किसी ने हमसे बता दिया कि भाई जो पेंसिल होती नटराज की पहले पेंसिल आती थी, कहते थे कि सर पेंसिल छील लो, उसका जो पेंसिल छील के जो छिलका होता है यदि उसको दूध के साथ जमा दो तो वो रबड़ बन जाता है। साला हमने जमा दिया, रबड़ रबड़ कुछ नहीं बना, है ना। तो आपके साथ पता नहीं आप लोगों का ये जीवन रहा है कि नहीं रहा है, हमारे साथ ऐसा बहुत रहा है, ठीक है ना। तो तापमान का वजन और बढ़ाने और घटाने के लिए, है ना, देखेंगे एक फ्रिज में लगा रहता है ना गोल गोल ऐसे करके, वैसे अधिकतर हर घर का ये गोल गोल टूट चुका होता है, सब खा लेते हैं उसको, तो उसे कहते हैं थर्मोस्टेट। बच्चों उसे क्या कहते हैं लाडलो? उसे कहते हैं थर्मोस्टेट। उसे क्या कहते हैं? थर्मोस्टेट कहते हैं, है ना। और हम लोग क्या कहते हैं? रेगुलेटर। उसको क्या कहते हैं बच्चों? रेगुलेटर कहते हैं, है ना। हम लोग हर चीज को रेगुलेटर कहते हैं, ठीक है ना। अब जैसे पंखे को धीमे और तेज करना हो तो उसको रेजिस्टेंस नहीं कहते, उसको भी रेगुलेटर कहते हैं, है ना। गैस का सिलेंडर वो जो घुमाने वाला होता है उसको भी रेगुलेटर कहते हैं। फ्रिज के अंदर जो लगा रहता है उसको भी रेगुलेटर कहते हैं। जो घूम जाए वो रेगुलेटर गलत है ना। पेपर में पूछा गया कि बताइए, है ना, रेफ्रिजरेटर में तापमान को कम और ज्यादा करने के लिए किस यंत्र का यूज करते हैं? ऑप्शन रहेगा आपका थर्मोस्टेट। क्या रहेगा ऑप्शन? थर्मोस्टेट रहेगा। ओके चलो, तो इसको हम लोग ने पढ़ लिया। एलसीडी एलईडी। यहां पर एक क्वेश्चन और भी है, एक क्वेश्चन और भी है। पहले डब्बे वाला टीवी चलता था, पहले क्या चलता था? डब्बे वाला टीवी चलता था। कोई बताएगा उसमें पिक्चर ट्यूब लगी रहती थी, उसमें क्या लगी रहती थी? पिक्चर ट्यूब लगी रहती थी। तो उसे हम लोग कहते थे ये टीवी कौन सा है? सीआरटी है। ये क्या है बच्चों? सीआरटी। तो सीआरटी को क्या कहते थे? सीआरटी टीवी आती थी ना पहले, इसे कहते थे कैथोड रे ट्यूब। उसे क्या कहते थे? कैथोड रे ट्यूब कहते थे सीआरटी को, है ना। और टेलीविजन का आविष्कार किसने किया है? टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? तो आप कह देंगे जेएल बेयर्ड ने किया। <coughs> जेएल बेयर्ड ने किया। टीवी का आविष्कार किसने किया? जेएल बेयर्ड ने किया। अगला, बीएमआई की गणना के लिए सूत्र क्या होता है? बीएमआई, बीएमआई जानते हो ना, शरीर द्रव्यमान सूचकांक कहते हैं। ये ये बताता है कि आपके शरीर के अंदर, है ना, फैट कितना है। बात समझ आ रही है? आपके शरीर के अंदर फैट कितना है ये बताता है, है ना। शरीर का भार और उसके लंबाई के अनुपात में ठीक है या नहीं, ठीक है ना। तो शरीर का भार, शरीर का भार, भार लंबाई के अनुपात में ठीक है या नहीं, लंबाई के अनुपात में ठीक है या नहीं, लंबाई के अनुपात में ठीक है या नहीं, है ना। तो जिसका, जिस जो लंबा होता है उसकी हड्डियां चौड़ी होती हैं, देखा होगा आपने, उसका वजन ज्यादा होता है। कुछ लोग दुबले पतले, कुछ लोग छोटे से होते हैं, नन्हे से, और फैल जाते हैं ऐसे, फिर वो भाटा जैसे हो जाते हैं, मतलब गेंद जैसे, है ना। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? हाँ बेटा, बॉडी मास इंडेक्स कहते हैं इसे। हम लोग क्या कहते हैं? बॉडी मास इंडेक्स कहते हैं। बीएमआई क्या होता है? बॉडी मास इंडेक्स होता है। सोचिए, आप देखेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस के कंप्यूटर ऑपरेटर में आया है ना, तो रेडियो ऑपरेटर या कंप्यूटर ऑपरेटर में ऐसे क्वेश्चन आए। ठीक है, क्लियर है? अच्छा, अब देखो मैं क्या कह रहा हूं। हाँ बेटा, इसको कैसे नापेंगे? बिल्कुल बिल्कुल, वजन नापेंगे, लंबाई मापेंगे, बिल्कुल सही बताया आपने। तो यहां पर हो जाएगा वजन बटा वजन बटा लंबाई हो जाएगा, तो वजन बटा लंबाई हो जाएगा, तो वजन बटे लंबाई मीटर में, वजन बटा लंबाई, ये ऑप्शन मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं अपने मन से लिख दे रहा हूं, है ना। वजन मापते हैं, वजन बटा लंबाई स्क्वायर होता है, ठीक है ना, वजन बटा लंबाई स्क्वायर होता है, वजन बटा क्या होता है? लंबाई का स्क्वायर होता है। तो वजन को क्या होता है? किलोग्राम होता है, और लंबाई को नाप लेंगे मीटर में, है ना, तो मीटर स्क्वायर कर लेंगे। तो देख लीजिएगा कौन सा ऑप्शन है, मुझे नहीं पता। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। अगर बीएमआई क्या है बच्चों, अगर आपका बीएमआई 18.5 से 24.9 के बीच में, सिंपल से लीजिएगा, हाँ समझ लीजिएगा, अगर आपका बीएमआई है ना, सामान्य बीएमआई कितना होता है, अगर आपसे पूछा जाए कि सामान्य बीएमआई कितना होता है, सामान्य बीएमआई कितना होता है, तो सामान्य बीएमआई होता है 18.5 से 24.9, ठीक है ना, 18.5 से 24.9, 24.9। अगर आपका इतना बीएमआई है तो आप सही हैं, अगर आपका इतना बीएमआई है तो आप सही हैं। बात समझ में आ रही है? इससे ज्यादा है तो सामान्य से ज्यादा, उससे और ज्यादा, मोटापा, अति मोटापा, अस्वस्थ मोटापा, ऐसे चल जाता है, ठीक है। आगे अगला क्वेश्चन है ना, अगला क्वेश्चन देखो <coughs> क्या कह रहा है, आप प्रयुक्त किताब दो वर्ष के लिए सेल्फ पर बनी रही जब तक उसे हटाया नहीं गया, यह किस एक का उदाहरण है? अरे सिंपल सी बात है, आपको पता है ना, आपको पता है प्रत्येक वस्तु है ना अपने ऊपर लगने वाले दबाव का विरोध करता है। क्यों करता है? क्योंकि उसके पास द्रव्यमान है। जिस वस्तु के पास अपना द्रव्यमान होगा, जिस वस्तु के पास अपना भार होगा, है ना, अगर मेरे पास द्रव्यमान है, अगर मैं ऐसे खड़ा हूं तो कोई मुझको धक्का देना अगर चाहता है तो उसे हमारे भार या द्रव्यमान से ज्यादा द्रव्यमान लगाना पड़ेगा। क्लियर है? अरे हाँ कि ना? तो ये मेरा विरोध है क्या? ये मेरा विरोध जड़त्व है। तो कोई वस्तु तब तक है ना, कोई वस्तु अगर विरामावस्था में है तो वो तब तक विरामावस्था में रहेगी। समझिएगा, कोई वस्तु यदि विरामावस्था में है तो तब तक विरामावस्था में रहेगी, कोई वस्तु यदि गतिमान अवस्था में है तो वो तब तक गतिमान अवस्था में रहेगी जब तक उसके ऊपर कोई बाह्य बल नहीं लगाया जाता। इसे कहते हैं न्यूटन का प्रथम नियम, इसको कहते हैं जड़त्व का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया। इसे क्या कहते हैं? Law of inertia. तो न्यूटन के गति का प्रथम नियम इस पर काम कर रहा है, न्यूटन के नियम का प्रथम नियम इस पर काम कर रहा है, है कि नहीं? सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मैं दीवार पर मारने के लिए एक गेंद फेंकता हूं, मैं दीवार पर मारने के लिए एक गेंद फेंकता हूं और मेरे पास वापस आ जाती है, तो ये न्यूटन का कौन सा नियम है? आपने क्या करे, आपने दीवार में गेंद फेंकी और उसने वापस फेंक दी, तो आपने क्रिया करी और दीवार ने क्या करी, प्रतिक्रिया करी, तो ये कौन सा नियम हो जाएगा? क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, न्यूटन का तीसरा नियम हो जाएगा। क्लियर है बच्चों? अगला, परमाणु के नाभिक के अंदर कौन सा कण होता है? तो परमाणु के नाभिक के अंदर एक होता है राजा और एक होती है रानी। अरे हाँ कि ना, और बन जाती है प्रेम कहानी, है कि नहीं? जैसे ये है नाभिक, है ना, तो परमाणु, परमाणु के अंदर क्या है बच्चों? नाभिक, है ना। तो आप कहेंगे परमाणु का, परमाणु का समस्त, सुनते रहिएगा। अच्छा मैं आपको बिल्कुल बेसिक से समझाता हूं, मैं बिल्कुल बेसिक से समझाता हूं जिससे आप लोगों को चीजें याद रहें। मैं बिल्कुल बेसिक से समझाता हूं जिससे चीजें आपको याद रहें। मैं एक बार लाइक की गुजारिश तो कर ही सकता हूं आपसे कि अगर 500 लोग देख रहे हैं तो वो सभी लोग लाइक कर देंगे तो 1000 लाइक तुरंत पहुंच जाएगा। यदि सभी लोग एक एक बार लाइक कर देंगे तो 500 लाइक तो हम लोग के पास हैं, 500 और पहुंच जाएगा। फिर इसके बाद कुछ बच्चे आते रहेंगे तो और आगे धीमे धीमे 2000 लाइक तक पहुंचाना है हम लोगों को डेली बेसिस पर, है ना। 2000 लाइक तो होना ही होना है। क्लास शुरू होने से पहले आप लोगों ने 250 लाइक कर दिए थे, तो एक बार फटाक से लाइक कर देंगे सभी लोग, एक बार फटाक से लाइक कर देंगे, शेयर भी कर देंगे एक एक बार, है कि नहीं? तो चलिए देखेंगे। देखो मान के चलो, देखो <clears throat> सुनो, निर्जीव वस्तुओं में आराम से समझना, जिन बच्चों की साइंस कमजोर है स्पेशल उनके लिए, जिन बच्चों की साइंस कमजोर है स्पेशल उनके लिए पूरी बात समझाऊंगा, पूरी चीजें समझाऊंगा। ओके, निर्जीव वस्तुओं की सबसे छोटी इकाई, निर्जीव वस्तुओं की सबसे छोटी इकाई, सबसे छोटी इकाई क्या होती है बच्चों? तो आप कहेंगे परमाणु, ठीक है ना। निर्जीव वस्तुओं की सबसे छोटी इकाई होती है परमाणु। जब कई सारे परमाणु मिल जाते हैं तो बनता है अणु, और जब अणु मिल जाते हैं तो बनता है तत्व। यह बात आपको समझ में आ गई। और हमको पता है हमारे ब्रह्मांड में अभी तक 118 तत्व विद्यमान है, 118 तत्व विद्यमान है। अन अन ऑक्टियम 118वां तत्व है, अन अन एमीमियम इसका ये 119वां तत्व है। ओके, कोई दिक्कत तो नहीं भैया, कोई दिक्कत तो नहीं। तो हम लोग बात करते हैं परमाणु की। किसी भी परमाणु में द्रव्यमान होगा, किसी भी परमाणु का समस्त द्रव्यमान या किसी भी परमाणु का समस्त भार उसके नाभिक में होता है। तो किसी भी परमाणु का समस्त द्रव्यमान द्रव्यमान या भार, या भार उसके नाभिक में होता है, उसके नाभिक में होता है, उसके नाभिक में होता है, है ना। अब देखिए ये है परमाणु और ये है न्यूक्लियस, समझ में आ गया। तो परमाणु का समस्त द्रव्यमान कहां पर हो गया भैया? तो आप कह देंगे उसके पेट में, न्यूक्लियस में। अब देखो ये न्यूक्लियस में एक है राजा और एक है रानी, तो एक है प्रोटॉन और एक है न्यूट्रॉन। क्लियर है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इसका मतलब क्या है? अब देखिए इसका मतलब क्या है, किसी भी परमाणु का अगर आपको द्रव्यमान ज्ञात करना है, यदि किसी भी परमाणु का आपको द्रव्यमान ज्ञात करना है तो आप प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को जोड़ दीजिए, द्रव्यमान मिल जाएगा। कितना मजा आया है कि नहीं? और इस नाभिक के चारों तरफ क्या नाच रहे हैं? इस नाभिक के चारों तरफ नाच रहे हैं इलेक्ट्रॉन। इस नाभिक के चारों तरफ क्या नाच रहे हैं? इलेक्ट्रॉन नाच रहे हैं। क्या ये बात आपको समझ में आ गई? क्या ये बात आपको समझ में आ गई? अच्छा ये बताओ, जब कोई कुली, कुली जब भार उठाता है तो वो भार कहां उठाता है? तो आप कहेंगे सर जी सर पर उठाता है। जब कोई कुली भार उठाता है तो वो कहां पर उठाता है बच्चों? सर पर उठाता है। जब सर पर उठाएगा, जब बच्चों वो सर पर उठाएगा तो आप कहेंगे अगर लिखा हो सिक्स सी चौदह, अगर लिखा हो सिक्स सी चौदह, तो आप बताइए सी के सर पर क्या बैठा है? चौदह, यानी सी के सर पर चौदह है, यानी कार्बन का भार कितना हो गया? चौदह। यानी कि जो चौदह लिखा है ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का जोड़ है। समझ में आ गया? और जितने प्रोटॉन होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसका मतलब क्या है, यदि P प्लस एन बराबर चौदह है, है ना, और ये जो नीचे दिया गया है ये है E, ये क्या है? E, यानी इसमें अगर आपसे पूछा जाए इलेक्ट्रॉन कितने हैं तो छह हैं। तो इलेक्ट्रॉन अगर छह हैं तो प्रोटॉन भी छह होंगे। और न्यूट्रॉन कैसे निकालेंगे? छह, चौदह में से छह चला गया तो बचा आपका आठ। देखो ऐसे कर लेते हैं, तो हम लोग ऐसे कर लेते हैं। बताओ मजा आई कि नहीं आई? तो यहां पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। यहां पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। बताओ बच्चों, क्लास को शेयर करेंगे कि नहीं करेंगे? सभी लोग जल्दी लोग बताओ, शेयर करोगे कि नहीं करोगे?
हम्म, चलो आगे बढ़ा जाए, अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा डेसिबल किसकी इकाई बच्चों, बताओ जल्दी से, डेसिबल किसकी इकाई है? डेसिबल किसकी इकाई है? तो आप कहेंगे डेसिबल है ना ध्वनि की तीव्रता की इकाई है। डेसिबल किसकी इकाई है? ध्वनि की तीव्रता की इकाई है। अभी हम लोगों ने बात करी इस पर। प्रतिध्वनि उत्पन्न होने का कारण क्या है? प्रतिध्वनि उत्पन्न होने का कारण क्या है? जल्दी बताइए फटाक से। आ, यूपी ऑपरेटर में कैसे क्वेश्चन आएंगे बच्चों? तो यूपीपी ऑपरेटर में दिखाते रहे कैसे क्वेश्चन आएंगे। यूपी ऑपरेटर के भी दिखा रहे हैं, यूपीएसआई के भी दिखा रहे हैं, कांस्टेबल के भी दिखा रहे हैं, सब तो दिखा रहे हैं। चलिए, तो प्रतिध्वनि, प्रतिध्वनि का मतलब क्या होता है कि अपनी आवाज फिर से सुनाई पड़ जाना, है कि नहीं? जब कभी कमरा खाली कर दो, जब कभी कमरा खाली कर दो तो आपको अपनी आवाज स्वयं सुनाई पड़ जाएगी। तो वो क्या होता है? ध्वनि का टकराना और टकराकर लौट आना, ध्वनि का टकराना और टकराकर लौट आना। तो टकराकर लौटना क्या होता है? परावर्तन होता है। लेकिन प्रतिध्वनि सुनने के लिए, प्रतिध्वनि सुनने के लिए, प्रतिध्वनि सुनने के लिए कम से कम कितनी दूरी आवश्यक है? कम से कम, कम से कम कितनी दूरी चाहिए बताइए जल्दी से, कम से कम कितनी दूरी आवश्यक है? अगर आपको अपनी आवाज फिर से सुननी है तो कम से कम कितनी दूरी आवश्यक है? तो आप क्या बताएंगे जल्दी बताइए फटाक से, कितनी दूरी आवश्यक है? तो आप कहेंगे सर जी लगभग लगभग सत्रह मीटर, कम से कम सत्रह मीटर चाहिए। कम से कम कितना चाहिए बच्चों? कम से कम सत्रह मीटर चाहिए। क्या ये बात आपको समझ में आ गई है? क्या ये बात आपको समझ में आई? अगर आगे तो सर बोल दीजिए फटाक से, है ना, कितनी बार बता चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, सर्वोत्तम विद्युत चालक कौन सा है? तो सबसे अच्छा विद्युत का चालक होता है चांदी, इस पर भी बात हो चुकी है हम लोगों की। अगला क्वेश्चन, सौर ऊर्जा का स्रोत क्या है? बीस मीटर नहीं बच्चे, सत्रह मीटर है। बीस मीटर नहीं है लाडलो, सत्रह मीटर है, है ना, बीस मीटर नहीं है, सत्रह मीटर है। ओके, सत्रह मीटर, सत्रह मीटर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो आप कहते हैं सर जी हाइड्रोजन हीलियम में बदलता है। जो हाइड्रोजन है वो किसमें बदलता है? हीलियम में बदलता है। हाइड्रोजन हीलियम में बदलता है। और इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको कहते हैं नाभिकीय संलयन। इसको क्या कहते हैं भैया? इसको हम लोग कहते हैं नाभिकीय संलयन। इसको क्या कहते हैं लाडलो? इसे कहते हैं नाभिकीय संलयन, ठीक है ना। आप सुनिएगा, अगर क्वेश्चन ये भी पूछा जाता कि हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर काम करता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो भी आपका आंसर क्या आ जाता है? नाभिकीय संलयन, न्यूक्लियर फ्यूजन। लेकिन अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाता कि परमाणु बम किस सिद्धांत पर काम करता है, प्रश्न पूछा जाता कि परमाणु बम किस सिद्धांत पर काम करता है, तो आप कहते हैं न्यूक्लियर फिजन। परमाणु बम किस सिद्धांत पर काम करता है? न्यूक्लियर फिजन पर काम करता है, नाभिकीय विखंडन पर काम करता है। एक बार अगर तेजी से शेयर कर दिया जाए।
क्योंकि भैया 500 से 400 हो गए, 400 से फिर 350, मजा नहीं आ रही है, मजा नहीं आ रही क्या? जल्दी से लक्ष्मी अभिषेक से बतियाना कम करो, हमारी बातें सुन लो बेटा, हम काम आएंगे, हैं। चलो तो देखेंगे हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पे काम करता है? नाभिकीय संलयन। सूर्य में ऊर्जा का स्रोत भी क्या है? नाभिकीय संलयन। सूर्य में हाइड्रोजन कितना परसेंट है? इकहत्तर परसेंट, है ना। हाइड्रो और परमाणु बम किस सिद्धांत पे काम करता है? आप कहेंगे नाभिकीय विखंडन। क्या ये बात आपको समझ में आई कि परमाणु बम कौन कौन खतरनाक है, परमाणु बम की हाइड्रोजन बम? तो आप कहेंगे हाइड्रोजन बम कितने गुना ज्यादा खतरनाक है? वन थाउजेंड टाइम, यानी एक हजार गुना ज्यादा। ठीक है, चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, है ना, कह रहा बैरी लाइट पिस्टल का प्रयोग, बैरी लाइट पिस्टल का प्रयोग रात में किस लिए किया जाता है, है ना। ये क्वेश्चन तो आप कर सकते हैं। अब लेकिन कुछ लोग तो ऐसे होंगे ये क्वेश्चन ही नहीं सुना होगा, बहुत सारे लोग तो ऐसे ही होंगे जिन्होंने क्वेश्चन ही नहीं सुना होगा। समझ में आ गया? जल्दी बताओ भैया फटाक से। तो आपने देखा होगा कभी ट्रेन वेन चलाई है, कभी ट्रेन चलाई हो या भी कभी पबजी खेला हो, है ना, तो अपनी स्थिति बताने के लिए आप क्या करते हैं, टुक से ऐसे पिस्टल मारते हैं, वो ऊपर जाती है, बिल्कुल प्रकाश फैलाते हुए जाती है, उसी को कहते हैं बैरी लाइट पिस्टल। इसका मतलब क्या है, है ना, अपना लोकेशन साथियों को बताने के लिए, किसी स्थल को कुछ देर के लिए प्रकाशित करने के लिए। लोकेशन तो आप बता ही सकते हैं, या इसका सबसे सही आंसर होगा किसी स्थल को कुछ देर के लिए प्रकाशित करने के लिए, किसी स्थल को कुछ देर के लिए प्रकाशित करने के लिए यूपीएसआई 2011। इसका अगर ये आंसर नहीं होता तो हम लोग ये भी लगा सकते थे। इसका सही उत्तर क्या है बच्चों? इसका सही उत्तर है डी। अगला, अन्वेषण के दौरान झूठ पकड़ने के लिए पुलिस वाले क्या करते हैं? पॉलीग्राफ टेस्ट करते हैं, नार्को टेस्ट करते हैं, उपरोक्त सभी, सभी चीज करते हैं। झूठ को पकड़ने के लिए पॉलीग्राफ भी कर सकते हो आप, पॉलीग्राफ भी कर सकते हो। झूठ को पकड़ने के लिए ब्रेन मैपिंग टेस्ट भी होता है और नार्को टेस्ट भी होता है। नार्को टेस्ट में क्या होता है, सोडियम पेंटाथॉल का हौंक के इंजेक्शन मार दिया जाता है। समझ में आ गया, सोडियम पेंटाथॉल। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए सोडियम पेंटाथॉल, सोडियम पेंटाथॉल का इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन समझिएगा नार्को टेस्ट बैन कर दिया गया। नार्को टेस्ट बैन क्यों कर दिया गया? इसलिए बैन कर दिया गया, सोडियम क्या करता है बच्चों, हृदय की गति को बढ़ाता है, है ना। तो जैसे मान के चलिए अगर आपका ब्लड प्रेशर लो हो जाए, सुनिएगा बच्चों, बीपी अगर आपका लो हो जाए तो आपको नमक का घोल पिलाया जाता है, नमक का घोल पिलाया जाता है, है ना। यानी आपकी जो हृदय की गति है, जो हृदय की गति है वो अब क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। हृदय की गति क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। लेकिन जो बीपी का मरीज है जिसका ब्लड प्रेशर हाई रहता है, जिसका ब्लड प्रेशर क्या रहता है, हाई रहता है, उसको तुम सोडियम का पांच गुना इंजेक्शन वो भी अल्कोहल के साथ हौंक दोगे तो वो बचेगा क्या? न जाने कितने लोगों की मृत्यु हो गई, इसलिए ये सारी चीजें बंद कर दी गई। लेकिन पॉलीग्राफ टेस्ट को अभी बंद नहीं किया गया है, वो चल रहा है। तो उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा। भोजन ऊर्जा को मापने की यूनिट क्या है, है ना? अगर हम आपने खाना खाया, अगर आपने खाना खाया तो आपकी एनर्जी को किसमें मापा जाएगा? तो हम लोग कहते हैं भैया भोजन की ऊर्जा मापी जाती है कैलोरी में, है ना। जैसे कि आपने देखा होगा भारत में गरीबी का मापन भी, भारत में पहले गरीबी का मापन, भारत में पहले गरीबी का जो मापन था, गरीबी का जो मापन था वो कैलोरी के आधार पर तो किया जाता था। 2100 कैलोरी, 2400 कैलोरी ऐसे तो किया जाता था। क्या बोलते हैं सब लोग, भारत में पहले गरीबी का मापन। अब देखिएगा, अच्छा हॉर्स पावर आप जानते हो एक अश्व शक्ति में कितने वाट होते हैं? एक अश्व शक्ति में कितने वाट होते हैं? तो आप कहते हैं एक अश्व शक्ति में सर जी 746 वाट होते हैं। एक अश्व शक्ति में बच्चों 746 वाट होते हैं, है ना। अब एक और क्वेश्चन, वाट किसकी इकाई है? वाट आपकी शक्ति की इकाई है। ओम किसकी इकाई है? ओम आपकी प्रतिरोध की इकाई है। ओम आपकी प्रतिरोध की इकाई है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए प्रतिरोधकता किसकी इकाई है, प्रतिरोधकता की इकाई क्या है? तो प्रतिरोध की इकाई, रेजिस्टेंस की जो इकाई है वो ओम है। लेकिन प्रतिरोधकता की बात क्या पे करेगा तब आपका आंसर ओम मीटर आएगा। जब प्रतिरोधकता की बात करेगा तब आपका आंसर ओम मीटर आएगा। ये अलग अलग क्वेश्चन आपसे पेपर पूछे जाते हैं बच्चों, गलत मत करना, एक बार जोरदार तरीके से शेयर कर देंगे फटाफट से। चलिए अगली बात करते हैं, विश्व का पहला संचार उपग्रह कौन सा था? भारत का पहला संचार उपग्रह एप्पल था। विश्व का पहला संचार उपग्रह कौन सा था? उन्नीस सौ बासठ में विश्व का पहला संचार उपग्रह अमेरिका के नासा ने भेजा था। अब तो वो खत्म हो गया है, वो अलग बात है, लेकिन जो पहला था वो था टेलस्टार वन, है ना, टेलस्टार वन उन्नीस सौ बासठ में अमेरिका द्वारा भेजा गया था, अमेरिका के नासा द्वारा भेजा गया था। नासा की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। नासा की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी, टेलस्टार वन। और भारत का पहला संचार उपग्रह था, भारत का प्रथम संचार उपग्रह, भारत का प्रथम संचार उपग्रह कौन सा था? तो आप कहेंगे एप्पल। ये बात हम लोगों ने करी है भैया, ये बात हम लोगों ने करी है। और कब भेजा गया था? उन्नीस सौ इक्यासी में। अगला क्वेश्चन, किसमें ध्वनि की गति सबसे ज्यादा होगी? तो हमको पता है ध्वनि की चाल माध्यम की प्रकृति पर निर्भर करती है। ध्वनि की चाल ठोसों में सबसे ज्यादा और गैसों में सबसे कम होगी। निर्वात में तो ध्वनि की चाल बच्चे शून्य हो जाएगी। तो ध्वनि की चाल, ध्वनि की चाल, ध्वनि की चाल ठोसों में सबसे ज्यादा, ठोसों में सर्वाधिक, ध्वनि की चाल <coughs> ठोसों में सबसे ज्यादा, गैसों में सबसे कम, गैसों में न्यूनतम और निर्वात में तो शून्य होगी। निर्वात में तो क्या होगी? निर्वात में तो शून्य होगी। जैसे हम दोनों अगर अंतरिक्ष में जाएं, यदि हम सभी लोग कहां चले जाएं बच्चों, यदि हम सभी लोग अंतरिक्ष में चले जाएं तो हम लोग क्या पाते हैं? हम लोग ये पाते हैं कि अंतरिक्ष में जाने पर हमको तुम्हारी आवाज नहीं सुनाई पड़ेगी, क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल है नहीं, तो कहां सुनाई पड़ेगी। अच्छा, तो ध्वनि की चाल सबसे ज्यादा किसमें होती है? तो ध्वनि की चाल सबसे ज्यादा बच्चों एल्यूमिनियम में होती है। यहां पर मैं तीन चार बातें बता रहा हूं, उसको रट लो। ध्वनि की चाल एल्युमिनियम में सबसे ज्यादा होती है 6420 मीटर प्रति सेकेंड, 6420 है ना। तो एल्युमिनियम, कांच, लोहा, ये तीन याद कर लो, एल्युमिनियम, कांच और लोहा। क्लियर है? और अगर आपसे पूछा जाए वायु में कितनी होती है, यानी हम लोग जो एक दूसरे को सुन पा रहे हैं, तो वो है 332 मीटर पर सेकेंड। वो कितनी है बच्चों? 332 मीटर पर सेकेंड है। क्या यहां तक आपको बात समझ में आ रही है? क्या आपको ये बात आपको समझ में आ रही है? कोई दिक्कत तो नहीं ना? कोई दिक्कत तो नहीं? अच्छा, आगे बढ़ें। Yes sir, yes sir, yes sir. अच्छा एक बात क्वेश्चन बताओ, ये बताओ समुद्री जल, समुद्री जल और जल में, समुद्री जल और जल में से ध्वनि की चाल किसमें ज्यादा होगी? समुद्री जल और जल में से ध्वनि की चाल किसमें ज्यादा होगी? तो आप कह देंगे सर जी समुद्री जल में। क्यों? क्योंकि यहां पे नमक है ना, यहां पे नमक है, है ना, खारापन है, लवण है, तो ये थोड़ा सा ठोस होगा तो ध्वनि की चाल बढ़ेगी, इसमें कम रहेगी, है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या लगाना था हमको, मुझे भूल गए। तो कह रहा है किसमें ध्वनि की चाल सबसे ज्यादा रहेगी, तो सबका आंसर आ गया बर्फ में रहेगी। सिंपल सी बात है, बर्फ में रहेगी कि पानी में? बर्फ में रहेगी कि पानी में? इसमें से क्या हो जाएगा? हाँ बिल्कुल, सबका उत्तर बर्फ है, क्योंकि ठोस है ना भैया, भैया बर्फ है। बर्फ के बाद किसमें आएगी? पानी में। पानी के बाद किसमें आएगी? तो आप कह देंगे वायु में। तो बर्फ, पानी, वायु, है कि नहीं? <coughs> ओके, आगे एक लड़की कह रही है सर आ, कितने क्वेश्चन आते हैं यूपीपी में जीएस के, बताओ। इस लड़की को यही नहीं पता है कितने क्वेश्चन आते हैं। चलो हमको भी नहीं पता है, हम भी नहीं पता, मुझे नहीं पता है, मुझसे मत पूछो तुम। आगे, किस उपकरण का उपयोग मानचित्र पर दूरी मापने के लिए किया जाता है? मानचित्र पर दूरी मापने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे? ऑप्शन में है प्लानोमीटर, ऑप्शन में है क्रोनोमीटर, ऑप्शन में है माइक्रोमीटर, ऑप्शन में है ओप्सीमीटर। तो यहां पर क्या आंसर आएगा जल्दी से?
हाँ, आंसर किसी का नहीं आएगा क्योंकि यहां पर आप लोग डर गए हैं। आपका आंसर है ओप्सीमीटर, है ना। तो ओप्सीमीटर से हम लोग मानचित्र में दूरी मापने के लिए यूज करते हैं, है ना। इसमें दांतेदार एक पहिया लगा होता है और एक डायल लगा होता है जो आपको करेक्ट दूरी बताता है, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। पलायन वेग किसे कहते हैं, कोई बताएगा? What is escape velocity? Escape velocity क्या होगी, पलायन वेग क्या होगा? जैसे आपको पता है पृथ्वी का पलायन वेग होता है, पृथ्वी का पलायन वेग होता है, पृथ्वी का पलायन वेग होता है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, है ना। बृहस्पति ग्रह का पलायन वेग है 48 किलोमीटर पर सेकेंड। बृहस्पति ग्रह का पलायन वेग है 48 किलोमीटर पर सेकेंड, समझ रहे हो, 48 किलोमीटर पर सेकेंड। और चंद्रमा का पलायन वेग है, चंद्रमा का पलायन वेग है 2.46 किलोमीटर पर सेकेंड, 2.46 किलोमीटर पर सेकेंड। अरे हाँ कि ना? तो पलायन वेग यानी पृथ्वी से किसी वस्तु को कितनी देर, कितनी तेजी से यहां से फेंका जाए कि वो हमारी पृथ्वी पर वापस ना गिरे, हमारे गुरुत्वीय क्षेत्र से वो क्या निकल जाए, बाहर निकल जाए, उसको ही तो पलायन वेग कहते हैं, है ना। तो पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर निकलने वाला वेग है आपका एस्केप वेलोसिटी। तो इसका सही उत्तर क्या रहेगा? इसका सही उत्तर होगा बी, यूपीएसआई 1999। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से वायुमंडल में कौन सी गैस नहीं पाई जाती है? बताओ जल्दी से। यूपीएसआई उन्नीस सौ इक्यानवे तुम्हारे पापा, तुम्हारे जन्म से भी पहले का हो रहा हुआ क्वेश्चन, तो आप कह देंगे क्लोरीन नहीं पाई जाती। अच्छा ये बताइए ऑक्सीजन कितनी है? तो आप कहेंगे सर जी 21% के आसपास ले लो और नाइट्रोजन को 78% के आसपास ले लो, ठीक है ना, और फटाक से आगे बढ़ो। अगला, प्रकाश की तरंग का सिद्धांत किसने दिया? यानी प्रकाश एक तरंग के रूप में भी काम करता है, तो प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसने दिया? फिजिक्स के खत्म होने वाले हैं क्वेश्चन, फिजिक्स के क्वेश्चन खत्म होने वाले हैं, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बच्चों? प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसने दिया? ब्लैक ने दिया, न्यूटन ने दिया, मैडम क्यूरी ने दिया या मैक्सवेल ने दिया, है ना। अब इस क्वेश्चन का जो आंसर देगा वो मैं उसका नाम जरूर लूंगा। तो क्वेश्चन नंबर 36 का आंसर 78 क्या बता रहे हैं तुम लोग? 78 क्या बता रहे हो? ऐसे बताओ क्वेश्चन नंबर 36 का, 36 का लिख के बताओ। सब कह रहे सर जी ए ए ए, सब लोग का आ रहा है आंसर ए ए ए, किसी का आ रहा है बी बी बी, सब लोग कह रहे ए बी ए बी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। <clears throat> बस ऐसे ही पढ़ाई करनी बेटा, ऐसे ही पढ़ाई करनी है, बिल्कुल गदर काट देना है, है ना। आपका उत्तर है सभी, सभी उत्तर गलत हैं।
सभी उत्तर गलत हैं, है ना। प्रकाश एक तरंग के रूप में काम करता है। प्रकाश का तरंग सिद्धांत, प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसने दिया था? तो आप कहेंगे सर जी हाइगेंस ने दिया था। प्रकाश का तरंग सिद्धांत हाइगेंस ने दिया था। कब दिया था? 1678 में, 1678 ईस्वी में। प्रकाश का कणिका सिद्धांत, प्रकाश का कणिका सिद्धांत, प्रकाश का बच्चों कौन सा सिद्धांत? कणिका सिद्धांत किसने दिया था? तो आप कहेंगे न्यूटन ने दिया था। किसने दिया था? न्यूटन ने दिया था। कॉर्पस्कुलर थ्योरी इसे कहते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे ही तुम लोग याद करो, है ना। ऑप्शन ना भी हो तो जबरदस्ती लगा के चले आओ, हैं। चलो इसका आंसर है हाइगेंस। ये आयोग ने क्वेश्चन गलत कर दिया था, और यानी आयोग ने रद्द कर दिया था, इस पर सबको एक एक नंबर मिल गया था। तो ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते <coughs> आगे कौन सा भारी जल है? देखिएगा कौन सा भारी जल है। जैसे हाइड्रोजन होता है, हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन की बात की जाए तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, आइसोटोप्स। अगर कोई इंग्लिश इंग्लिश मीडियम वाला हो तो बता देना, हम यहाँ पे इंग्लिश बोल दूंगा, ठीक है ना, हम यहाँ पे इंग्लिश लिख दूंगा, जितना हमको इंग्लिश आता है मैं लिख दूंगा, ओके। तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, आइसोटोप्स तीन होते हैं। कौन कौन से? One H one, one H two और वन एच थ्री, ठीक है ना। तो वन एच वन को हम लोग कहते हैं बच्चों प्रोटियम। क्या कहते हैं लाडलो? वन एच वन को कहते हैं प्रोटियम, प्रोटियम। और वन एच टू को कहते हैं ड्यूटीरियम। क्या कहते हैं लाडलो? ड्यूटीरियम। और वन एच थ्री को कहते हैं ट्राइटियम। क्या कहते हैं? ट्राइटियम कहते हैं, ट्राइटियम कहते हैं, है ना। तो अब जब, जब ड्यूटीरियम ऑक्साइड होता है, जैसे एच टू ओ होता है, जैसे एच टू ओ, जैसे क्या होता है एच टू ओ, तो एच टू ओ क्या है? जल है। लेकिन जब हम लोग क्या करते हैं one H, one H two को ले जाते हैं तो डी टू ओ हो जाता है, ड्यूटीरियम। इसे कहते हैं भारी जल, इसे कहते हैं भारी जल। इसका प्रयोग करते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर में, इसका प्रयोग किया जाता है बच्चों न्यूक्लियर रिएक्टर में। तो न्यूक्लियर रिएक्टर में काफी चीज का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे, जैसे न्यूक्लियर रिएक्टर में ये मंदक के रूप में भी काम करेगा और न्यूक्लियर रिएक्टर में ये कूलिंग एजेंट के रूप में भी काम करता है। भारी जल की खोज 1932 में यूरे और वाशबर ने मिलकर की थी, यूरे और वाशबर ने मिलकर की थी। भारी जल की खोज यूरे और वाशबर ने 1932 में मिलकर की थी। बताओ मजा आई कि नहीं आई? आई कि नहीं आई? जल्दी बताओ, कोई दिक्कत तो नहीं? बहुत बढ़िया। एक सामान्य जल के अणु में अगर आप देखेंगे तो एक बटे छह हजारवां जो अणु होता है वो आपका भारी जल होता है।
एक बटे एक शुद्ध जल में जो अणु होते हैं उसमें से एक बटा छह हजारवां भाग देखोगे तो छह हजार अणुओं में से एक अणु आपको ड्यूटीरियम का मिलेगा। गलत हो गया क्या? मुझे नहीं पता। तो कौन सा भारी जल है? तो ड्यूटीरियम लगा दो, ड्यूटीरियम। हाइड्रोजन ऑक्साइड नहीं लगाएंगे, ड्यूटीरियम ऑक्साइड लगाएंगे। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बच्चों? ड्यूटीरियम ऑक्साइड इसका सही उत्तर होगा। तो ड्यूटीरियम आप लगा के आंसर कर सकते थे। ओके, कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर जी, ए हो जाएगा। अब सबका ए आ गया। अगला क्वेश्चन, जब किसी पदार्थ का तापमान बढ़ता है तब उसके अणुओं के मध्य गतिज ऊर्जा के मान पर क्या प्रभाव पड़ेगा? जब पदार्थ का तापमान बढ़ेगा, जब पदार्थ का तापमान बढ़ेगा तो गतिज ऊर्जा क्या होगी, ये बताइए। मतलब देख रहे हो यूपीएसआई उन्नीस सौ इक्यानवे, छोटा सा बेकार सा क्वेश्चन। ये बताओ, जैसे ये पानी, आपने पानी रखा, पानी है ना, ये आपने पानी है, पानी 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 ऐसे वाला, ये पानी है, ये पानी के अंदर अणु होंगे, पानी के अंदर क्या होंगे बच्चों? पानी के अंदर क्या होंगे? अणु होंगे, हाँ कि ना? आपने यहां पर लगा दी आग, लगा दो आग पानी में, जल्दी से पानी में आग लगा दी। अब देखो ये बताओ, जब हम ताप बढ़ाएंगे तो इसके अणु क्या होंगे? तो जितने भी नीचे वाले अणु होंगे वो तुरंत ही एनर्जी पाएंगे और भागेंगे ऊपर फटाफट से, हाँ कि ना? यानी जब हम ताप बढ़ाएंगे तो उनकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी बच्चों? बढ़ जाएगी, है कि नहीं? भाग जाएंगे वो सब। अगला, अगला क्वेश्चन नंबर उनतालीस, याद करो, इसीलिए मैंने आपसे कहा था ना बच्चों एक्सपेक्टेड क्वेश्चन में आपका बहुत आता है पेपर में क्वेश्चन, ठीक है ना। चलिए देखो हमने यहां पर क्या बताया, हमने यहां पर आपको बताया था शुरुआत में, देखो यहां पे बताया था हमने आपको शुरुआत में, देखो मैंने जब आपको पहला क्वेश्चन याद करो, जब पहला क्वेश्चन आया था तो पहला क्वेश्चन में हमने इतना सारा आपको एक्सप्लेन किया था, न्यूक्लियर रिएक्टर क्या होता है, है ना, रिसर्च रिएक्टर क्या होता है, पावर रिएक्टर क्या होता है, फिर भारत में कौन-कौन से एटॉमिक पावर प्लांट हैं, है ना, तारापुर, काकरापाड़ा, कैगा, नरौरा, कुडनकुलम, कलपक्कम, रावत भाटा, ये सब बताया था, जैतापुर बताया था, है ना। मैंने कहा था ना एक बार मैं आपको पढ़ाऊंगा और इसके बाद आने वाले जितने भी प्रश्न होंगे उससे जो भी प्रश्न आएंगे वो आप सब कर ले जाओगे। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहां तक हम लोगों ने करा था, यहां तक हम लोगों ने करा था। अब बात करते हैं तारापुर। तो तारापुर क्या है, है ना, तो तारापुर भारत में परमाणु रिएक्टर स्थापित किया गया, उसका नाम क्या है? तो आप कह देंगे अप्सरा। भारत का पहला रिसर्च रिएक्टर कौन सा था? अप्सरा। आर्यभट्ट क्या है बच्चों? आर्यभट्ट पहला उपग्रह है। आर्यभट्ट क्या है लाडलो? आर्यभट्ट पहला उपग्रह है। स्पुतनिक क्या है? स्पुतनिक रशिया का पहला रूस द्वारा स्थापित, रूस द्वारा प्रक्षेपित।
रूस द्वारा प्रक्षेपित पहला रॉकेट, रूस द्वारा प्रक्षेपित पहला क्या है बच्चों? पहला रॉकेट है, है ना, कौन सा? स्पुतनिक। ठीक है, अगला आगे करते हैं। अगला, वायु दाब को मापने वाला यंत्र क्या है? तो बार बताया था ना, बार से बनता है बैरोमीटर, है ना। और अमीटर क्या होता है? अमीटर विद्युत धारा मापता है। अमीटर क्या करता है बच्चों? विद्युत धारा। और एनिमोमीटर क्या करता है? वायु की गति, वायु की गति। और क्रोनो क्या करता है? समय को ज्ञात करता है। क्रोनो मतलब क्या होता है? समय को। कहीं पर अगर आपको क्रोनो मिल जाए, सही पर आपको क्रोनो मिल जाए तो वो समय से संबंधित है, और कहीं पर आपको क्रोमो मिल जाए, क्रोमो, तो वो वर्ण या रंग से संबंधित है, वर्ण या रंग से संबंधित है। याद रखोगे क्रोमो। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। परमाणु संख्या यानी कि आपकी क्या हो गई? फिजिक्स आपकी खत्म हो गई, फिजिक्स आपकी खत्म हो गई, केमिस्ट्री आपकी शुरू हो गई। याद रखेंगे ना, केमिस्ट्री आपकी शुरू हो गई। क्लियर है? तो बताओ केमिस्ट्री अभी पढ़नी है कि केमिस्ट्री बाद में पढ़नी है? अगर आप अभी पढ़ना चाहेंगे तो अभी पढ़ा देंगे। फिजिक्स के क्वेश्चन आपके कितने थे? फिजिक्स के आपके टोटल 40 क्वेश्चन थे बच्चों, फिजिक्स के आपके टोटल 40 क्वेश्चन थे, तो फिजिक्स के क्वेश्चन आपके खत्म हो गए। अब केमिस्ट्री के क्वेश्चन शुरू हो जाएंगे, तो केमिस्ट्री के बढ़ा दें आगे, कोई दिक्कत तो नहीं है? बताओ जल्दी से, केमिस्ट्री बढ़ा दें आगे, कोई दिक्कत तो नहीं है? आप लोग करोगे ना? इसके बाद बायोलॉजी करेंगे। सर इस सीरीज को कंटिन्यू रखिए बेटा, कंटिन्यू तो है, देख रहे हो पिछले हफ्ते से कंटिन्यू है, पिछले हफ्ते से कंटिन्यू है। आपको शेड्यूल हम पहले दे देते हैं, पहले शेड्यूल दे देते हैं, उसी के बाद हम लोग इसको आगे बढ़ाते हैं। लाइक का बटन आप दबाते रहिए, सारी बातें हम आपको देखते रहेंगे। क्या कह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है परमाणु संख्या 46 वाला एक तत्व आवधिक तालिका के किस ब्लॉक में आएगा? तो आपने देखा होगा एसपीडीएफ, जानते हैं ना एसपीडीएफ, आप देखते हैं एसपीडीएफ देखा होगा ना एसपीडीएफ। तो 46 को अगर आप तोड़ोगे, अगर आप 46 को तोड़ोगे तो यानी कि जिस तत्व का अंतिम इलेक्ट्रॉन, जिस तत्व का अंतिम इलेक्ट्रॉन जिस उपकोष में आता है, जिस तत्व का अंतिम इलेक्ट्रॉन जिस उपकोष में आता है उससे हम लोग उसका ब्लॉक कहते हैं, है ना। तो या तो एस में आता है एस, या तो पी में आता है, या तो डी में आता है, या तो एफ में आएगा। दो, छह, दस, चौदह, ऐसे इसको लेकर चलते हैं, या दो, आठ, अठारह, बत्तीस, ऐसे कर सकते हैं, दो, आठ, अठारह और बत्तीस। इसको समझाने के लिए हमें पूरा तोड़ना पड़ता है, है ना। कैसे तोड़ेंगे? One S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, ऐसे करते करते चलेंगे तो आपको लास्ट में डी ब्लॉक मिलेगा। इसको आपको समझाना पड़ेगा अच्छे से, तभी आप कर पाएंगे, है ना। कोई बात नहीं, इसको आप छोड़ सकते हैं, इसको आप क्या कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आठ दो दस, दस अठारह, अठारह अठारह, अठारह दस अट्ठाईस, अट्ठाईस। देखो यहीं पे देखो, अगर इसको एसपीडीएफ मान लो, छोड़ दो यार, आगे बढ़ते हैं।
ये देखोगे, ये देखते हैं, वो छोड़ दो, छोड़ दो। ये कह रहा चाय में कौन सी दवा पाई जाती है, चाय में कौन सा एल्केलाइड पाया जाता है। चाय कड़वी होती है ना, कभी आप चाय पीजिए तो चाय आपको कड़वी लगेगी, ठीक है ना। तो चाय में क्या पाया जाता है देखिएगा, अगर चाय की बात करें तो चाय में आपका थीन पाया जाता है। चाय में कौन सा एल्केलाइड पाया जाता है? तो चाय में आपका एल्केलाइड पाया जाता है थीन, है ना। और कॉफी में क्या पाया जाता है? कॉफी में पाया जाता है कैफीन, याद रखोगे। तो चाय में थीन और कॉफी में कैफीन। अब यहां पे थीन है नहीं, इसलिए हमको कैफीन ही लगाना पड़ेगा। अब यहां पे थीन तो है नहीं, तो हमको क्या लगाना पड़ेगा? कैफीन लगाना पड़ेगा। सब लोग ने कैफीन पहले ही लगा दिया है, तुम लोग तो बहुत होशियार निकले, तुम लोग तो बहुत ही ज्यादा होशियार हो, है कि नहीं? चलो कोई बात नहीं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये बताइए, इसी में अगर मैं क्वेश्चन पूछूं आपसे, आप लोग बहुत होशियार हैं ना, तो मैंने क्वेश्चन पूछा भारतीय चाय बोर्ड का मुख्यालय कहां पर है? बताओ जल्दी से, भारतीय चाय बोर्ड का मुख्यालय कहां पर है? अगला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, भारतीय कॉफी बोर्ड का मुख्यालय क्या है? भारतीय कॉफी बोर्ड का मुख्यालय क्या है? जल्दी बताओ। इन दोनों के उत्तर कौन बताएगा? भारतीय चाय बोर्ड का मुख्यालय और भारतीय कॉफी बोर्ड का मुख्यालय। जल्दी जल्दी, है ना। तो भारतीय चाय बोर्ड का मुख्यालय क्या है? तो आप कह देंगे कोलकाता। भारतीय चाय बोर्ड का मुख्यालय क्या है लाडलो? कोलकाता है। और भारतीय कॉफी बोर्ड का मुख्यालय बैंगलोर है। भारतीय कॉफी बोर्ड का मुख्यालय बैंगलोर है, ठीक है। असम में होगा, असम नहीं होगा। भारतीय चाय बोर्ड का मुख्यालय असम नहीं है, कोलकाता। एक करा ब्राजील है। सुजाता ने कहा भारत में चाय बोर्ड का मुख्यालय ब्राजील है, तो ब्राजील का काफी ब्राजील का चाय बोर्ड का मुख्यालय हमारे लखनऊ में होगा मुझे लग रहा है। हैं? कुछ भी बोलते हो क्या तुम लोग? कुछ भी बोलते हो? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है ब्लीचिंग पाउडर बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस को शुष्क चूने से गुजारा जाता है? तो ब्लीचिंग पाउडर के ब्लीचिंग पाउडर बनाने के लिए हम लोग कौन सी गैस को शुष्क चूने से गुजारेंगे? तो आप जानते हैं, जल्दी बताइए फटाक से। ब्लीचिंग पाउडर को कहते हैं क्या है? ब्लीचिंग पाउडर को कहते हैं क्या है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहते हैं। अरे हाँ कि ना, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहते हैं। तो C A O C L two plus H two O यही तो होता है, है ना। तो यहां पे क्लोरीन से गुजारेंगे। किससे गुजारेंगे? क्लोरीन से। आगे बढ़ते हैं, है ना। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा जिंक का एक अयस्क है? सबसे पहला क्वेश्चन। अब देखो यहां पर इसका उत्तर बताइए, और यहां पर हम लोग बात करते हैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की। यहां पर हम लोग बात करते हैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की। यहां पर हम लोग बात करते हैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की। तो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या है बच्चों? सबसे पहले लोहे को जंग से बचाने के लिए, लोहे को जंग से बचाने के लिए, लोहे को जंग से बचाने के लिए किसकी परत चढ़ाई जाती है? लोहे को जंग से बचाने के लिए किसकी परत चढ़ाई जाती है? और इस क्रिया को क्या कहते हैं? इस क्रिया को क्या कहते हैं? इसके बाद जस्ते का फूल किसे कहते हैं? इसके बाद क्वेश्चन है जस्ते का फूल किसे कहते हैं? तो इन सब का आंसर दिया, चवालीस नंबर का आंसर सी दे रहे हैं सब लोग। जिंक का एक, एक अयस्क बता रहे हैं सब लोग, क्या सी। स्फटिक, स्फटिक। बेटा तुम लोग कहां से पढ़ के आए हो, तुम लोग क्या पढ़ के आए, मुझे कुछ पता नहीं चल रहा है। देखो जिंक का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क था कैलामाइन, जिंक का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क था कैलामाइन, लेकिन कैलामाइन ऑप्शन में दिया नहीं है, इसलिए इसका आंसर क्या लगाना पड़ेगा? स्फेलेराइट। क्या लगाना पड़ेगा? स्फेलेराइट लगाना पड़ेगा बच्चों, स्फेलेराइट लगाना पड़ेगा। तुम लोगों से हो नहीं पाएगा, ऐसे पढ़ोगे तो तुम लोगों से नहीं हो पाएगा। जस्ते का फूल किसे कहते हैं? जिंक ऑक्साइड को। जिंक ऑक्साइड को हम लोग कहते हैं जस्ते का फूल। ओके, इसके बाद लोहे को जंग से बचाने के लिए प्राइमर मारा जाता है, यानी जस्ते की परत चढ़ाई जाती है, और इसको जिंक कहते हैं, जस्ते की परत चढ़ाई जाती है। और इस क्रिया को कहते हैं यशद लेपन। इस क्रिया को क्या कहते हैं? यशद लेपन। इंग्लिश वाले क्या कहेंगे? गैल्वनाइजेशन। इंग्लिश वाले क्या कहेंगे? गैल्वनाइजेशन। ओके, इंग्लिश वाले कहेंगे गैल्वनाइजेशन और हिंदी वाले कहेंगे यशद लेपन या फिर गैल्वनीकरण। क्लियर है? कैलामाइन और स्फेलेराइट। यहीं पर आपकी बायोलॉजी की बात करें हम लोग, इसी में अगर हम लोग बायोलॉजी की बात करें तो आपने देखा होगा जिनको जिनको क्या होता है, डायबिटीज होती है, जिनको मधुमेह रोग होता है, है ना, जिनको भी मधुमेह रोग होता है उनको कौन से इंजेक्शन दिए जाते हैं? मधुमेह रोग के, के, जिसको मधुमेह रोग होता है उसको कौन से इंजेक्शन दिए जाते हैं? इंसुलिन हार्मोन दिया जाता है। उसको कौन सा हार्मोन दिया जाता है? इंसुलिन हार्मोन दिया जाता है। तो प्रश्न यह है कि इंसुलिन हार्मोन में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो इंसुलिन हार्मोन में पाया जाने वाला तत्व जिंक है। इंसुलिन हार्मोन में पाया जाने वाला जो तत्व है वो क्या है लाडलो? तो आप कह देंगे जिंक है। याद रखोगे, ये most important question expected question में आएगा। अगला, कौन सा अग्निशमन अभिकारक ओजोन के लिए हानिकारक है? यानी ओजोन परत को कौन सी गैस नष्ट कर रही है? ये अभी तक का सबसे आसान सा क्वेश्चन, अभी तक का सबसे आसान सा क्वेश्चन है। तो बताएंगे फटाक से, जल्दी फटाक से, फटाक से बताएंगे जल्दी से, अभी तक का सबसे आसान क्वेश्चन, जल्दी से।
<coughs> अभी देखना, अभी बहुत मजा आने वाला है, बहुत मजा आने वाला है। देखो आ, दिगंबर ने कहा सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, सुजाता ने कहा सी, लक्ष्मी ने कहा सी, जिज्ञासु ने कहा सी, संध्या ने कहा सी, ठीक है ना, अभिजीत ने कहा सी, अजय ने कहा सी, काजल ने कहा सी, अनमोल कह रहे हैं हाय लक्ष्मी। चलो ऐसे आदत रहेगी तो लक्ष्मी भी चली जाएगी। हाँ संदीप, इतना इजी यूपीएसआई में क्वेश्चन आया, बहुत बढ़िया। देखो सब कह रहे हैं सर इतना इजी आएगा तो हम उड़ा देंगे, है कि नहीं? चलो अब देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कौन सा अग्निशमन अभिकारक, यानी कि कौन सी गैस, कौन सी गैस आग बुझाने वाले यंत्रों में प्रयोग की जा रही है, आग बुझाने वाले यंत्रों में प्रयोग की जा रही है, यानी कि फायर एक्सटिंग्विशर होता ना, आग बुझाने वाले यंत्रों में प्रयोग की जा रही है, यंत्रों में प्रयोग की जा रही है जो ओजोन को नष्ट कर रही है, जो ओजोन के लिए हानिकारक है, जो ओजोन परत के लिए क्या है, हानिकारक है, ओजोन परत के लिए हानिकारक है। तो आप कहेंगे, आप कहेंगे हेलॉन इसका सही उत्तर है। इसका सही उत्तर क्या है? हेलॉन इसका सही उत्तर है, क्योंकि, क्योंकि एसी और फ्रिजों में, एसी और फ्रिजों से निकलती है, एसी और फ्रिजों से निकलती है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो कि ओजोन को हानि पहुंचाती है, ओजोन को हानि पहुंचाती है, ओजोन को हानि पहुंचाती है। तो ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन एसी फ्रिज से निकलती है, लेकिन इसने एसी फ्रिज नहीं कहा, इसने कहा है आग बुझाने वाला यंत्र। इसमें आंसर है हेलॉन। बेइज्जती महसूस हुई होगी भयंकर वाली, है बेइज्जती महसूस हुई होगी, बहुत भयंकर वाली बेइज्जती लगी होगी, टीस लगी होगी दिल में एकदम टीस, है। फंसे, फंस गए। अब नहीं कहोगे इतना सरल क्वेश्चन पूछा गया, क्योंकि कभी-कभी हम लोग क्वेश्चन पूरा पढ़ते नहीं हैं, कभी-कभी हम लोग पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ते हैं और अपने मन से ही दिमाग लगा के आंसर लगा देते हैं, बिना क्वेश्चन पढ़े खट्टे से लगाया और कहा अरे यार देखना भाई तुम्हारा टॉप करेगा, फिर पता चला भाई ने नीचे से टॉप किया है। अगला, निष्कर्षण बोतल बनाने में इस्तेमाल होने वाला पॉलीमर क्या है? निष्कर्षण बोतल, है ना, जल्दी बताएं फटाक से।
अरे भाई जिसकी डेंसिटी सबसे ज्यादा होगी, जिसकी डेंसिटी सबसे ज्यादा होगी उसी का यूज किया जाएगा, है ना। तो डेंसिटी किसकी सबसे ज्यादा होगी, तो आप क्या बताएंगे? सबसे ज्यादा डेंसिटी होगी आपकी पॉलीएथिलीन की, उसी का यूज करेंगे बोतल वोतल बनाने में। बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने के लिए कौन सी सामग्री का प्रयोग किया जाता है? बुलेट प्रूफ, है ना, बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने के लिए कौन सी सामग्री का यूज किया जाता है? कोई बताएगा हम लोग को जल्दी से? जल्दी से बताओ फटाक से, जल्दी जल्दी, अभी हम देखेंगे कोई बता पाएगा। बहुत बढ़िया, किसी का उत्तर नहीं आ रहा। आंसर है स्पेक्ट्रा। स्पेक्ट्रा, स्पेक्ट्रा बेटा एक धागे जैसी संरचना होती है। जब बुलेट प्रूफ कांच टूटता है तो उसमें देखिएगा धागे जैसी संरचना निकलती है, धागा निकलते हैं, है ना, वो केवलर के धागे होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? स्पेक्ट्रा को कहते हैं केबलर के धागे। केबलर के धागों से बना होता है स्पेक्ट्रा, और स्पेक्ट्रा से बनाया जाता है बुलेट प्रूफ कांच या बुलेट प्रूफ वस्त्र, सॉरी बुलेट प्रूफ कांच कह रहे हैं, बुलेट प्रूफ वस्त्र। रदरफोर्ड द्वारा किस प्रयोग ने नाभिक के अस्तित्व को साबित कर दिया? रदरफोर्ड का कौन सा प्रयोग यह बताया है कि हमारा क्या है, नाभिक का अस्तित्व होता है, तो आप कहेंगे गोल्ड फॉयल प्रयोग। क्या बच्चों? गोल्ड फॉयल प्रयोग। क्लियर है? और ये कब किया गया था? 1919 में किया गया था, है ना। इसने बताया परमाणु के भीतर धनावेशित भाग भी होता है, है ना, परमाणु के भीतर धनावेशित भाग भी होता है, तो यही दर्शाया था। अगला क्वेश्चन, अरे उनका एक ही प्रयोग है गोल्ड फॉयल प्रयोग, और कोई प्रयोग ही नहीं है, तो कौन सा आंसर लगाओगे? कौन सा एक कृत्रिम कीटनाशक नहीं है? कौन सा कृत्रिम कीटनाशक नहीं है, यानी कि प्राकृतिक है। ये क्या है बच्चों? प्राकृतिक है, है ना। क्या है बच्चों? प्राकृतिक है। कोई बताएगा जल्दी से? मेलाप्सी टॉक्स टॉक्स अंडाला अंडालेट्स, ये हो गया मेलाप्सी टॉक्स अंडालेट्स या अंडाल्ट्स, कुछ भी कर सकते हो, अंडाल्ट्स या अंडालेट्स इसका नाम है। कोई बताएगा क्या है बच्चों जल्दी? हाँ, आपका उत्तर आ जाएगा डी, इसका सही उत्तर है, क्योंकि डी क्या है, ये जो पैराकीट्स है ये तोते की प्रजाति है। जो पैराकीट्स है ये तोते की प्रजाति है, जो पैराकीट्स है ये तोते की प्रजाति है, और इसका जैव वैज्ञानिक नाम ये है मेलाप्सिटॉक्स अंडालेट्स। क्लियर है बच्चों? क्लियर है? तो पैराकीट्स क्या है बच्चे? पैराकीट्स आपकी तोते की प्रजाति है, है ना। ये तोता कहां पाया जाता है? नॉर्थ अमेरिका में। ये तोता कहां पाया जाता है? नॉर्थ अमेरिका और यूरोप के भी कुछ भागों में पाया जाता है, यूरोप के भी कुछ भागों में ये पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, अगला, उच्च शुद्धता का जर्मेनियम किसमें पाया जाता है या किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? जर्मेनियम, सिलिकॉन और जर्मेनियम क्या होता है? तो आप कहेंगे अर्धचालक होता है। सिलिकॉन और जर्मेनियम क्या होता है बच्चों? अर्धचालक होता है। जल्दी बताइए।
फटाक से जल्दी। अभी किसी का आंसर नहीं आया है, किसी का उत्तर नहीं आया। देखिएगा, जब आप खनिजों को जलाते हैं, सुनिएगा, जब आप खनिजों को जलाते हैं तो कितने, आप अगर एक ग्राम खनिज जला रहे हैं तो उस ग्राम का 0.25% आपका जर्मेनियम निकलता है। खनिजों को जलाने में आपका 0.25% क्या निकलता है? जर्मेनियम निकलता है। और ये एक अर्धचालक है। यह एक क्या है बच्चों? अर्धचालक है। ये क्या है लाडलो? ये एक अर्धचालक है। फिर जला कर निकाल रहे हैं तो फिर यानी कि प्रभाजी आसवन कर रहे हैं, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कर रहे हैं, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कर रहे हैं। तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के तहत जर्मेनियम का निष्कासन किया जाता है, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के तहत किया जाता है, है ना। और इसका प्रयोग करते हैं सौर सेल में, है ना, सोलर सेल में आजकल जर्मेनियम का प्रयोग तेजी से किया जा रहा है। तो इसका आंसर क्या लगा देंगे? क्षेत्र परिशोधन, क्षेत्र परिशोधन लगा देंगे इसका आंसर। अगला, अगला, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक अधातु है जो कक्षीय तापमान पर द्रव अवस्था में रहता है? अधातु जो द्रव अवस्था में रह रहा है, हमें बताना है अधातु जो द्रव अवस्था में रह रहा है, तो सिर्फ एक ही आंसर है, बचपन से पढ़ते चले आ रहे हैं, ब्रोमीन, अधातु। क्लियर है? ब्रोमीन इसका सही उत्तर है। ब्रोमीन क्या है? एक अधातु तत्व है, यानी अधात्विक तत्व है जो तापमान, जो क, मतलब कि कमरे के तापमान पर क्या रहता है? द्रव अवस्था में रहता है। क्या ये बात आपको समझ में आ रही है? क्या ये बात आपको समझ में आ रही है? पारा नहीं लगाएंगे। पारा क्या है? पारा धातु है, धातु है जो द्रव अवस्था में रहता है। पारा क्या है? पारा धातु है जो द्रव अवस्था में रहता है। पारा, मरकरी, मरकरी को कहते हैं एचजी। अब क्वेश्चन ये बताइए, अब एक छोटा सा क्वेश्चन कि बताइए मिनी माटा, मिनी माता भी कह सकते हैं, मिनी माता रोग कैसे हुआ था, या फिर इटाई इटाई रोग कैसे फैलता है? जल्दी बताओ। इटाई इटाई रोग, जापान में एक मिनी माता रोग फैला था और बहुत सारे लोग मर गए थे विश्व युद्ध के दौरान। और फिर दूसरा प्रश्न पूछा जाता है इटाई इटाई रोग, कोई बताएगा जल्दी से? मिनीमाता रोग किससे फैलता है? मिनीमाता रोग किससे फैलता है? और इटाई इटाई रोग कौन से तत्व से फैलता है? तो मिनीमाता रोग जब पानी में मरकरी मिला दी जाती है तो उससे फैलता है, और इटाई इटाई रोग जो है वो कैडमियम से फैलता है। इटाई इटाई रोग कैडमियम तत्व से फैलता है। क्या ये बात आपको समझ में आई? विश्वजीत का सबसे पहले आंसर आया है, है ना। लक्ष्मी का भी इससे पहले आंसर आ गया था। अरे नहीं, मतलब बहुत लोग का आंसर आ गया था, हम बाद में देख रहे हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा बताइए, आ, कौन सी धातु ऐसी है जिसको आसानी से चाकू से काटा जा सकता है? कौन सी धातु को आसानी से, कौन सी धातु को आसानी से चाकू से काटा जा सकता है? चाकू से काटा जा सकता है, आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। जल्दी बताइए कौन सी धातु को आसानी से चाकू से काटा जा सकता है? तो आपका उत्तर आ जाएगा सोडियम। आपका उत्तर क्या आ जाएगा? सोडियम आपका बेहतर आंसर होगा। आगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बावन। लाइक का बटन दबाते रहेंगे सभी लोग, लाइक में कमी नहीं होनी चाहिए, लाइक में कमी नहीं होनी चाहिए, शेयर में कमी नहीं होनी चाहिए, सब्सक्राइब करने में कमी नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। सभी लोगों से निवेदन रहेगा कि वो एक एक ग्रुप में तो शेयर कर ही सकते हैं, जोरदार तरीके से शेयर कर सकते हैं, मजेदार तरीके से शेयर कर सकते हैं। निम्नलिखित में से किस तत्व की परमाणु त्रिज्या सबसे छोटी होती है? किसकी परमाणु त्रिज्या बेटा सबसे छोटी होगी? ऑप्शन में दिया गया है ब्रोमीन, क्लोरीन, सोडियम और कैल्शियम। क्या इसका सही उत्तर होगा? जल्दी से, जल्दी जल्दी। सबसे छोटी पूछिए, सबसे छोटी, सबसे छोटी पूछिए। बहुत बढ़िया, सबका आंसर आ रहा है। पहले सबसे छोटी होगी फ्लोरीन की, फिर क्लोरीन की, फिर ब्रोमीन की, फिर सोडियम की, फिर कैल्शियम की, ऐसे तो होती है, है ना। तो सबसे छोटी किसकी होगी? क्लोरीन की होगी। अभी होता क्या है आपको पता है, ये है आपका परमाणु, ये है नाभिक, यहां से लेकर यहां तक की त्रिज्या सबसे कम किसकी होगी? क्लोरीन की होती है। किसकी होती है? क्लोरीन की होती है। क्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? सत्रह। क्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? सत्रह, सत्रह होता है, है कि नहीं? क्लोरीन क्या है? एक अपचायक है। क्लोरीन क्या है? एक अपचायक है। क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है, फूलों का रंग उड़ाने वाली, फूलों या कपड़ों का रंग कौन उड़ा देता है? फूलों या कपड़ों का रंग उड़ाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? फूलों या कपड़ों का रंग उड़ाने के लिए क्लोरीन का प्रयोग करते हैं, है कि नहीं? चलो भैया अगला क्वेश्चन। अब ये देखो, ये कह रहा है ये किसका सूत्र है बच्चे, ये किसका सूत्र है? आराम से देखिए, कह रहा है C S three C double O C H two C H three, तो ये किसका सूत्र हो जाएगा? ब्यूटोनोइक एसिड, मिथाइल एथेनोइट, ये UP POLICE CONSTABLE 2019 में पूछा गया। प्रोपेनोइक एसिड, एथिल एथेनोइट, एथिल तो एथिल एथेनोइट। तो आप कहेंगे सर देखिए ओइक एसिड होगा तो सी डबल ओ एच होना चाहिए था। अरे भाई अगर ओइक लगा हुआ है, ओइक लगा हुआ है, है ना, सी डबल ओ एच होना चाहिए था। सी डबल ओ एच होता तो ये ओइक एसिड होता है, ये ओइक अम्ल होता है, ओइक, है ना। तो ओइक में लास्ट में सी डबल ओ एच मिलना चाहिए, तो सी डबल ओ एच तो नहीं मिल रहा हमको, तो ब्यूटोनोइक नहीं होगा, प्रोपेनोइक नहीं होगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। Yes sir, yes sir, yes sir, बहुत बढ़िया। तो आंसर आ गया है सब लोगों का एथिल एथेनोइट, है ना, क्योंकि हम लोग जानते हैं एक कार्बन होगा तो मेथ होता है, है ना, और दो कार्बन होते हैं तो क्या होता है, एथ होता है।
एथ होता है, है ना। तीन कार्बन होते हैं तो प्रोप होता है, है ना। चार कार्बन होते हैं तो ब्यूट होता है, पांच कार्बन होते हैं तो पेंट होता है, छह कार्बन होते हैं, छह कार्बन होते हैं तो है, है ना, हेक्स होता है, सात होते हैं तो हेप्ट होता है ना। तो आप देखेंगे ऐसे करके आप देखेंगे तो यहाँ पे कह रहा है सी एस थ्री, आप एक कार्बन है, है ना। यहाँ पर क्या है बच्चों, एक कार्बन, ये एक आपका दो, दो हो जाएंगे तो दो आपका एथिल हो जाएगा, दो आपका क्या हो जाएगा बच्चों, एथिल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, हाँ सी इसका सही उत्तर होगा, एथिल एथेनोइट होगा। मेथेनोइक अम्ल नहीं होगा, मेथेनोइक अम्ल नहीं होगा बच्चों, मेथेनोइक अम्ल नहीं होगा। एक बच्चे ने कहा मेथेनोइक, मेथेनोइक नहीं होगा, मेथेनोइक तो ऐसे हो जाएगा ना, H C double O H, इसको कर लो ये मेथेनोइक हो जाएगा, H C double O H ये तो मेथेनोइक हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगला, ये आईयूपीएसी से क्वेश्चन पूछा गया है। ये क्वेश्चन किससे पूछा गया है, आईयूपीएसी से पूछा गया है। बचपन में अगर आपने नहीं पढ़ा होगा साइंस तो नहीं कर पाएंगे। अगला, अब देखिए मिश्र धातु से क्वेश्चन पूछा गया है, मिश्र धातु से क्वेश्चन पूछा गया है। जैसे अगर हम कहें पीतल, पीतल किसका मिश्रण है, तो तांबा और जस्ता, तांबा प्लस जस्ता, तांबा और जस्ता, तांबा प्लस जस्ता मिलकर क्या बनता है बच्चों, पीतल बनता है, तांबा जस्ता। ये बताइए सोल्डर किसका बनता है, सोल्डर सीसा टिन, सीसा और टिन, पीतल हो गया तांबा जस्ता। कांसा किसका बनता है, कांसा, कांसा, कांसा किसका बनता है, तांबा और टिन। कांसा किसका बनता है, तांबा और टिन का बनता है, है कि नहीं। तो चलिए क्वेश्चन क्या पूछा है, मिश्र धातु गुलाब सोने में सोने के अलावा कौन से धातु यूज किए जाते हैं, है ना। गुलाब सोने में कौन सा धातु यूज किया जाता है, तो आपका आंसर तो आ ही गया है, गुलाब सोना। गुलाब सोना कहते हैं रोज गोल्ड। गुलाब सोना का मतलब होता है बच्चों रोज गोल्ड, और रोज गोल्ड में गोल्ड के अलावा क्या मिलाते हैं, तो आप कहेंगे कॉपर मिलाते हैं, है ना। आजकल बड़ा रोज गोल्ड का जमाना चल रहा है ना बच्चे, रोज गोल्ड का, तो रोज गोल्ड में गोल्ड के अलावा हम लोग कॉपर मिलाते हैं। क्लियर है बच्चे? हाँ, याद रखिएगा। अच्छा एक और बात, तो आपको यह भी पूछा जा सकता है, कभी रोज गोल्ड ना देके रेड गोल्ड भी कह सकता है, पेपर में रोज गोल्ड ना देके रेड गोल्ड भी कह सकता है कि रेड गोल्ड में गोल्ड के साथ क्या मिलाते हैं, तो आप कहेंगे तांबा मिलाते हैं। अगला, मोनोमर कैप्रोलैक्टम का किस बहुलक को प्राप्त करने के बहुलीकरण किया जाता है? ये है क्या पहले तो ये समझ लो, ये है क्या पहले ये समझ लो। ये बेटा एमाइड है, ये क्या है बच्चों, ये एमाइड है, है ना। और ये क्यों करते हैं, नायलॉन को प्राप्त करने के लिए, नायलॉन बनाने के लिए इसका यूज करते हैं। तो यहां लिखा तो है नायलॉन, अब लिखा तो है नायलॉन। तो मोनोमर कैप्रोलैक्टम का यूज क्यों करते हैं? नायलॉन को बनाने में करते हैं। क्लियर है? नायलॉन आप जानते हैं। देखो बच्चे एक बात बताते हैं, जैसे नायलॉन है, ये जो नायलॉन है ना, ये दो देशों ने मिलकर बनाया था या दो देश के वैज्ञानिकों ने मिलकर बनाया था, न्यूयॉर्क और लंदन। न्यूयॉर्क और लंदन, है ना, 1935 की बात है, और इसलिए इसको नायलॉन कहते हैं। न्यूयॉर्क और लंदन से मिलकर बना है न, ल, क्या? नायलॉन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे फटाक से। हाँ अगला क्वेश्चन देखेंगे भैया फटाक से। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा C A S O four dot two H two O, C A S O four calcium sulphate है ना, कैल्शियम सल्फेट ये किसका होगा? सबका आंसर आ चुका है, जिप्सम का है। जिप्सम आप जानते हो ना, है ना, जिप्सम आप जानते हो। जिप्सम का प्रयोग किसमें करते हैं? जिप्सम को हम लोग और क्या कहते हैं? जिप्सम को लोग कहते हैं सेलेनाइट। याद रखिएगा, जिप्सम को हम लोग क्या कहते हैं? सेलेनाइट। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जिप्सम को ही हम लोग सेलेनाइट के नाम से जानते हैं, जिप्सम को ही सेलेनाइट कहा जाता है। अगला, गैल्वेनाइजेशन का मतलब क्या है? गैल्वेनाइजेशन का मतलब क्या है, कोई बताएगा? What is galvanisation? तो आप कहेंगे सर जी गैल्वेनाइजेशन लोहे को जंग से बचाने के लिए, लोहे को जंग से बचाने के लिए जस्ते की परत चढ़ाना ही गैल्वेनाइजेशन यानी यशद लेपन होता है। तो लोहे को जंग से बचाने के लिए। अगला क्वेश्चन, सी साठ एक अणु है जिसमें डैश डैश के रूप में व्यवस्थित साठ कार्बन परमाणु होते हैं। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा अटपटा तो लग रहा होगा, लोग डर भी गए होंगे, कुछ लोग तो भाग गए होंगे, लेकिन कांस्टेबल के पेपर में आया है, कांस्टेबल के पेपर में आया है। अब सोच लो कि कैसे आपको पेपर निकालना है, अब सोच लो कि आपको पेपर कैसे निकालना है, है ना, जल्दी बताइए। तो आप कहेंगे कार्बन साठ, सर ये तो एक फुटबॉल के जैसे होता है। ये कैसा होता है बच्चों? एक फुटबॉल के रूप में होता है। इसमें आपका बारह पंचभुज और बीस षटभुज होते हैं। इसमें क्या होते हैं बच्चों? बारह पंचभुज होते हैं और क्या होते हैं? साठ, हाँ बिल्कुल सही बताया, बारह पेंटागन होंगे और बीस हेक्सागन होंगे। क्लियर है? चलिए अगला, सर्वोत्तम कोयला कौन सा है? सबसे हाई क्वालिटी वाला कोयला कौन सा है? तो अगर हम क्वालिटी वाली बात बताई जाए तो क्वालिटी में सबसे हाई क्वालिटी क्या हो जाएगा? नंबर एक पर एंथ्रेसाइट, नंबर दो पर आएगा बिटुमिनस, नंबर तीन पर आएगा लिग्नाइट और नंबर चार पर आएगा पीट। क्लियर है? तो नंबर एक पर एंथ्रेसाइट, नंबर दो पर बिटुमिनस, नंबर तीन पर लिग्नाइट और नंबर चार पर क्या हो जाएगा? पीट हो जाएगा। एकदम से लोग भाग गए, चलो कोई बात नहीं।
कहिए तो आज फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ा दी जाए, है ना, बायोलॉजी को कल पढ़ा दिया जाएगा अगर कठिन लग रहा हो तो, है ना। तो एंथ्रेसाइट क्या है? सबसे हाई क्वालिटी का कोयला है, सबसे उत्तम क्वालिटी का कोयला है। भारत में 90% कौन सा कोयला पाया जाता है? भारत में 90% कोयला, भारत में 90% कोयला कौन सा पाया जाता है? तो आप कह देंगे बिटुमिनस पाया जाता है, है ना। और ये किस काल का है? ये किस काल का है? तो आप कह देंगे गोंडवाना काल का है। ये किस काल का है? तो आप कह देंगे गोंडवाना काल का है। फिर इसका लिग्नाइट को हम लोग कहते हैं भूरा कोयला। लिग्नाइट को हम लोग क्या कहते हैं? लिग्नाइट को हम लोग कहते हैं भूरा कोयला, है ना। और सबसे खराब क्वालिटी का कौन सा है? सबसे निम्न क्वालिटी या सबसे खराब क्वालिटी का कौन सा कोयला है? तो आप कहेंगे पीट कोयला है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। डैश को छोड़कर निम्नलिखित सभी संघनन यानी कंडेंसेशन आपके बहुलक होते हैं। कौन भैया? तो आप कहेंगे पॉलीप्रोपिलीन को छोड़कर, पॉलीप्रोपिलीन को छोड़कर। अगला क्वेश्चन, भारत में निम्नलिखित में से किस रेडियोधर्मी धातु का विश्व का सबसे बड़ा भंडार है? यानी भारत के पास किसका सबसे बड़ा भंडार है? तो आप कहेंगे थोरियम का, है ना, थोरियम का। और थोरियम आपको केरल वगैरह में बहुत मिल जाएगा, थोरियम, है ना, केरल, है ना, और तमिलनाडु, केरल तमिलनाडु जैसे क्षेत्रों में आपको ये ज्यादा मात्रा में मिल जाएगा। थोरियम मोनाजाइट रेत में पाया जाता है, मोनाजाइट रेत में पाया जाता है सबसे ज्यादा थोरियम। हाँ भैया, थोरियम इसका सही उत्तर होगा, थोरियम थोरियम थोरियम, है ना। तो अगर आपसे क्वेश्चन, अगर आपसे थोरियम ना देकर, अगर आपसे थोरियम ना देकर मोनाजाइट देता तो मोनाजाइट लगा देते। यूरेनियम तो हमको खरीदना पड़ता है, यूरेनियम तो हमको खरीदना पड़ता है, है ना। 92 यूरेनियम 235, यही यूरेनियम यूज किया जाता है किसको बनाने में? परमाणु बम को। परमाणु बम बनाना है या फिर आपको परमाणु बम ना बनाकर परमाणु ऊर्जा संयंत्र बनाना है, एटॉमिक पावर प्लांट बनाना है, तो भी आप किसका यूज करेंगे? तो आप कहेंगे यूरेनियम का यूज करेंगे। क्लियर है? यूरेनियम का अयस्क क्या होता है? यूरेनियम का अयस्क क्या होता है? तो आप कह देंगे पिच ब्लेंडी। यूरेनियम का अयस्क क्या होता है लाडलो? यूरेनियम का अयस्क होता है पिच ब्लेंडी, है ना। और यूरेनियम के अयस्क से ही क्या बनाया गया था? तो आप कह देंगे रेडियम बनाया गया था। यूरेनियम के अयस्क से ही क्या बनाया गया था? रेडियम बनाया गया था। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखेंगे फटाक से, जल्दी से। अगला क्वेश्चन देखेंगे फटाक से। काली स्याही में मौजूद अलग अलग रंगों के रंजक को अलग करने के लिए, यानी काली स्याही में मौजूद, यानी काल, अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि कोई वस्तु, कोई वस्तु यदि काली दिख रही है, कोई वस्तु यदि काली दिख रही है, काली दिख रही है, तो इसका क्या अर्थ है? तो इसका क्या अर्थ है?
यदि कोई वस्तु काली दिख रही है तो इसका क्या अर्थ है? अगला क्वेश्चन है ना, यहीं पर क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है, ब्लैक बोर्ड ब्लैक क्यों दिखाई पड़ता है? श्याम पट्ट ब्लैक बोर्ड ब्लैक क्यों दिखता है? ब्लैक क्यों दिखता है? कोई बताएगा? और अगला क्वेश्चन है कि कोई वस्तु, कोई वस्तु सफेद क्यों दिखती है? सफेद क्यों दिखती है? कोई बताएगा हमको जल्दी से? जल्दी। सर क्लास कब चलती है? अरे भैया क्लास तो डेली बेसिस पे चलती है, शाम को चार बजे से लेकर रात में दस बजे तक, ग्यारह बजे तक, है ना। चलो बताओ जल्दी से। अब देखिएगा, हमने आपको बताया ना, जब भी आपको कहीं पर क्रोमो शब्द मिल जाए तो क्रोमो का मतलब क्या होता है? रंग। क्रोमो का मतलब क्या होता है बेटे? रंग होता है। और यहां पर आपको देखेंगे क्रोमोग्राफी, तो क्रोमोग्राफी का मतलब क्या है? वर्ण लेखन। और वर्ण लेखन में ही हम लोग काली स्याही में अगर बहुत सारे रंग मिले हुए हैं तो उनको अलग-अलग किया जा सकता है। क्लियर है बच्चों? चलिए, तो आप कहेंगे यदि कोई वस्तु काली दिख रही है इसका मतलब क्या है? उसने सभी रंगों को अवशोषित कर लिया है, उसने सभी रंगों को, रंगों को अवशोषित कर लिया है, सभी रंगों को अवशोषित कर लिया है। यदि सभी रंगों को अवशोषित कर लिया है तो वो वस्तु का रंग कैसा दिखेगा? काला दिखेगा। और सफेद क्यों दिखेगा? ये है ना, ये, इसका मतलब क्या है? उसने सभी रंगों को, उसने सभी रंगों को परावर्तित कर दिया है, उसने सभी रंगों को परावर्तित कर दिया है, परावर्तित कर दिया है। तो यदि समझिएगा, यदि कोई वस्तु सभी रंगों को परावर्तित कर देगी तो वो सफेद दिखेगी, और वो अगर अवशोषित कर लेगी तो वो काली दिखेगी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। एक बार बच्चों, एक बार क्लास को जोरदार तरीके से शेयर और कर दो, एक बार और शेयर कर दो, है ना, तो बायोलॉजी नहीं पढ़ाएंगे। एक बार और बढ़िया से शेयर कर दो तो फिजिक्स और केमिस्ट्री ही आज हम पढ़ा देंगे, बायोलॉजी नहीं पढ़ाएंगे। नहीं मन होगा आपका बायोलॉजी पढ़ने का, क्योंकि साइंस में मुझे लग रहा है इतना आपको इंटरेस्ट आ नहीं रहा है। आप लोग को पता है कब इंटरेस्ट आएगा? जब कल यूपीजी के पढ़ाएंगे। एक कुंद बुद्धि होती है ना, लोग दिमाग से कुंद पैदल होते हैं, मतलब उनका दिमाग वैसा होता है कि यूपीजी के पढ़ेंगे, हिस्ट्री पढ़ेंगे, ज्योग्राफी पढ़ेंगे। सारे सब्जेक्ट पर जब तक कमांड नहीं रहेगी, जब तक सारे सब्जेक्ट पर कमांड नहीं रहेगी, सिलेक्शन बहुत दूर रहेगा। सारे सब्जेक्ट पर कमांड नहीं रहेगी, सिलेक्शन बहुत दूर रहेगा, कभी नहीं प्राप्त होगा तुमको सिलेक्शन। सभी सब्जेक्ट से आपको मोहब्बत करनी पड़ेगी, सभी सब्जेक्ट से।
चींटियों से हमले से फसलों की सुरक्षा के लिए निम्नलिखित में से किस कीटनाशक का प्रयोग करते हैं, है ना। यानी कि फसलों को अगर चींटियों के से बचाना है तो हम लोग क्या कर देंगे, तो आप क्या कर देंगे, कोई कहेगा, कोई बताइए जल्दी क्या होगा जल्दी से। देखो हम लोग क्या कर देते हैं, कपूर, कपूर होता है ना, कपूर, तो कपूर जहां जहां रख दोगे वहां पर चूहे भी नहीं आएंगे, कपूर जहां जहां रख दोगे वहां चींटियां भी नहीं आएंगी। बात समझ आ रही? या फिर आप केरोसिन का तेल डाल दो, या तो लाल मिर्च का पाउडर डाल दो, या तो आप बेकिंग सोडा डाल दो, ये इन सब का यूज कर सकते हो, है ना, चींटियों से बचने के लिए, चूहे से बचने के लिए। बात समझ में आ रही है? हाँ, तो आप कपूर का भी प्रयोग कर सकते हो, आप केरोसिन तेल यानी मिट्टी का तेल, केरोसिन तेल, केरोसिन का तेल, या फिर आप, है ना, बेकिंग पाउडर, बेकिंग पाउडर, या फिर लाल मिर्च का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर का घोल, लाल मिर्च का घोल, है ना, इन सब का यूज कर लो तो चींटियां वहां से भाग जाती हैं। अच्छा बताइए, चींटी में कौन सा अम्ल पाया जाता है? चींटी में हो गया, चींटी हो गया, मधुमक्खी हो गया, चींटी हो गई, मधुमक्खी हो गई, बिच्छू हो गया, है ना, बिच्छू हो गया, इन सब की डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो आप कहेंगे सर जी फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। इन सब के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, इनमें से किसको फ्यूल सेल कहते हैं? इनमें से किसको फ्यूल सेल कहते हैं? फ्यूल सेल मतलब समझ रहे हो ना, ईंधन सेल कहा जाता है। तो आप कहेंगे ऑक्सीजन। ऑक्सीजन किसी वस्तु को जलाने में सहायक होती है। ऑक्सीजन क्या करती है? किसी वस्तु को जलाने में सहायक होती है, है ना, तो इसे हम लोग कहेंगे ई फ्यूल सेल। अगला क्वेश्चन, एक बार ढाले जाने के बाद गर्म करके नरम नहीं किया जा सकने वाला प्लास्टिक। देखो प्लास्टिक दो प्रकार का होता है बच्चों, प्लास्टिक दो प्रकार का होता है, एक होता है थर्मोप्लास्टिक और एक होता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। समझिएगा, है ना, प्लास्टिक जो होता है वो क्या होता है? प्लास्टिक, ये एथिलीन प्रोपिलीन के क्या होते हैं? बहुलक होते हैं। एथिलीन प्रोपिलीन इन सब के क्या होते हैं बच्चों? बहुलक होते हैं। एथिलीन प्रोपिलीन इन सब के क्या होते हैं बच्चों? बहुलक होते हैं, है ना। तो प्लास्टिक दो प्रकार का होता है, एक होता है थर्मोप्लास्टिक, एक होता है थर्मोप्लास्टिक और एक होता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। एक होता है थर्मोप्लास्टिक और एक होता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। तो जो थर्मोप्लास्टिक होता है ये एक बार गर्म करो चाहे दो बार गर्म करो, है ना, ये गर्म करने पर मुलायम हो जाते हैं, गर्म करने पर मुलायम हो जाते हैं, फिर कठोर हो जाते हैं, फिर गर्म करोगे तो फिर मुलायम हो जाएंगे, फिर कठोर हो जाएंगे। लेकिन थर्मोसेटिंग क्या है? एक बार गर्म कर दिया तो आप मुलायम हो गया और फिर इसके बाद ये कठोर हो जाएगा और इसके बाद ये मुलायम नहीं होगा। ठीक है, इसके बाद बच्चों ये मुलायम नहीं होता है। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्या है? आप कहेंगे बेकेलाइट। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्या है बच्चे? बेकेलाइट है। समझ में आ गया? हाँ भैया, बेकेलाइट है ना। तो thermoplastic, thermo sorry thermosetting plastic का सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्या होता है? बेकेलाइट। ये बेकेलाइट होता क्या है बच्चों? आपके घर में रिमोट होगा, आपके घर में टीवी होगी, है ना, तो घर में रिमोट टीवी ये सब है ना, तो उसके पीछे जो काला काला लगा हुआ है, उस रिमोट टीवी रिमोट पे है ना, या फिर टीवी में जो पीछे काला काला रंग का डब्बा लगा हुआ है ना, वो बेकेलाइट का बना हुआ है। वो किसका बना हुआ है? बेकेलाइट का बना हुआ है। ठीक है ना। अगर हम लोग थर्मोप्लास्टिक की बात करें कि बार में क्या हो जाए, इसका एग्जाम्पल क्या होगा थर्मोप्लास्टिक का, तो आप कहेंगे पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी हो जाएगा। फिर और क्या हो जाएगा बच्चों? पीवीसी हो जाएगा, पॉलीथीन हो जाएगा। तो पॉलीथीन और पीवीसी किसका एग्जाम्पल है? ये थर्मोप्लास्टिक का एग्जाम्पल है, है ना। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Thermosetting plastic. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प निष्क्रिय गैस है? निष्क्रिय गैस का मतलब क्या है? अक्रिय गैस, अक्रिय या निष्क्रिय, अक्रिय या निष्क्रिय, इसी को कहते हैं नोबल गैस। इसी को हम लोग क्या कहते हैं? नोबल गैस कहते हैं। तो इसमें से कौन सी गैस नोबल गैस नहीं है? तो क्लोरीन नहीं है, है ना। जेनॉन को कहते हैं स्ट्रेंजर गैस, जेनॉन को कहते हैं बच्चों स्ट्रेंजर गैस। विद्युत बल्बों में कौन सी गैस भरी जाती है? विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? आर्गन भरी जाती है, है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, साधारण नमक कौन सा है? नमक का सूत्र क्या है? NaCl sodium chloride, NaCl यानी सोडियम क्लोराइड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गैस एजेंसियों द्वारा सिलेंडरों में भरकर दी जाने वाली कुकिंग गैस क्या है? या यह भी क्वेश्चन पूछ, पूछ सकता है कि एलपीजी में कौन सी गैस भरी जाती है? तो एलपीजी में भरी जाती है बच्चों, एलपीजी में भरी जाती है butane, sorry propane, propane plus butane, propane plus butane. और कभी-कभी इसकी जगह ये भी आ जाता है तो आप आइसोब्यूटेन भी लगा सकते हैं, है ना। तो एलपीजी याद रखेंगे ना, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। तो ये होता क्या है? तो आप देखेंगे कभी आप सिलेंडर को ऐसे हिलाइएगा तो उसमें पानी जैसा आपको दिखाई पड़ता है। जब पानी जैसा आपको दिखाई पड़ेगा इसका मतलब क्या है कि इसको द्रवी करके डाला जाता है। एलपीजी लिक्विफाइड, इसका फुल फॉर्म ही क्या है? लिक्विफाइड यानी द्रवित। लिक्विफाइड मतलब क्या है? द्रवित है। अच्छा, और एलपीजी में गंध लाने के लिए कि कभी इसका रिसाव हो, जैसे एलपीजी का रिसाव हो जाता है तो उसमें गंध मिला दी जाती है ताकि गैस सिलेंडर लीक हो तो हमको पता चल जाए। अरे हाँ कि ना, तो उसमें क्या मिलाया जाता है? तो आप मिलाते हैं एथिल मरकैप्टन। क्या मिलाते हैं बच्चों? आप मिलाते हैं एथिल मरकैप्टन मिलाते हैं। आप क्या मिलाते हैं? एथिल मरकैप्टन मिलाते हैं गंध लाने के लिए, है ना। अगला, अल्फ्रेड नोबेल किसका आविष्कार किया? अल्फ्रेड नोबेल ने किसका आविष्कार किया, कोई बताएगा? अल्फ्रेड नोबेल ने किसका आविष्कार किया? ऑप्शन में है माइक्रोफोन का, टाइपराइटर का, डायनामाइट का, ग्रामोफोन का। हाँ, अल्फ्रेड नोबेल, अल्फ्रेड नोबेल आप जानते हैं ना, इन्हीं के नाम पर नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं, इन्हीं के नाम पर नोबेल पुरस्कार का वितरण किया जाता है, पुरस्कार का वितरण किया जाता है 10 दिसंबर को, 10 दिसंबर को। और 10 दिसंबर को इनका जन्म नहीं हुआ था, इनकी पुण्यतिथि है, इनकी पुण्यतिथि यानी कि इनकी मृत्यु हुई थी तो 10 दिसंबर को, है ना, तो इनकी पुण्यतिथि पर नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। अब अल्फ्रेड नोबेल कहां पर थे? तो आप कहेंगे स्वीडन के थे। इनका जन्म कहां हुआ था? तो स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में हुआ था। और इन्होंने किसका आविष्कार किया था? डायनामाइट का आविष्कार किया था, डायनामाइट का आविष्कार किया था। फिर नोबेल पुरस्कार शुरू में कितने क्षेत्रों में दिए जाते थे? शुरू में कितने क्षेत्रों में दिए जाते थे और वर्तमान में कितने क्षेत्रों में दिए जाते हैं? वर्तमान क्षेत्रों में कितने क्षेत्रों में दिए जाते हैं? जल्दी बताओ, जल्दी से, जल्दी। टेलीफोन, ग्राहम बेल, हाँ ठीक है, चलो बताओ जल्दी से बेटा, बताओ। बायोलॉजी हम कल पढ़ाएंगे, ठीक है ना? बायोलॉजी कल पढ़ाएंगे कि आज से ही पढ़ाना है? जल्दी बताओ, क्योंकि मैं देख नहीं रहा हूं कि आप लोगों को मजा आ रहा है क्या? मजा आ रहा है साइंस पढ़ने में? मुझे नहीं लग रहा कि मजा आ रहा है। आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा बताओ। अच्छा, फिर से एक बार, एक बार फिर से हम आपको याद दिलाना चाहते हैं कि फटाफट से एक बार क्लास को लाइक कर देंगे सभी लोग, फटाफट से एक बार सभी लोग क्लास को लाइक कर देंगे। 1000 लाइक फटाक से होने चाहिए, कुछ ही लाइक बचे हैं, बस 1000 हो जाएंगे जल्दी से, कुछ ही लाइक बचे हुए हैं, बस 1000 हो जाएंगे जल्दी से, है ना। मैं चाहता हूं क्लास को जब मैं ओवर करूं तो 1000 लाइक से ऊपर होने चाहिए। एक बार जल्दी से लाइक कर देंगे फिर छुट्टी, है ना। तो फिजिक्स और केमिस्ट्री आज हो जाएगी, बायोलॉजी कभी और पढ़ा देंगे, आज ही पढ़ा दीजिए। चलो देखते हैं। तो सब शुरुआत में क्या हुआ था भैया? भौतिकी, भौतिकी, रसायन, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, शांति, साहित्य। क्लियर है? इन पांच क्षेत्रों में दिया जाता था, इन पांच क्षेत्रों में दिया जाता था। लेकिन फिर इसके बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में एक नया जुड़ गया, वो हो गया अर्थशास्त्र। उन्नीस सौ उनहत्तर में अर्थशास्त्र जुड़ गया और अर्थशास्त्र में भी नोबेल मिलना शुरू हो गया। तो शुरुआती दौर में पांच क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार मिलता था, वर्तमान में छह क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार मिलता है। याद रखेंगे। चलो अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बायोडीजल पौधा है? जेट्रोफा। जेट्रोफा को कहते हैं रतनजोत, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, अग्गा, प्रकाश रासायनिक धूम कोहरे में हमेशा होता है, यानी कह रहा है जो धूम्र कोहरा होता है उसमें हमेशा क्या पाया जाता है। ये तो आसान आसान से क्वेश्चन है, तो आप कह देंगे जल्दी बताइए फटाक से क्या पाया जाता है, जल्दी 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 फटाक से। सबका आंसर आ रहा है बी, मेथेन गलत है, मेथेन गलत है। आपका आंसर होता है, देखिएगा ये जो फोटोकेमिकल फॉग होता है, ये जो फोटोकेमिकल फॉग होता है, फोटोकेमिकल फॉग होता है, इसमें आपका नाइट्रोजन डाइऑक्साइड होता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड होता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड होता है जो ओजोन से मिलता है, है ना। जैसे नाइट्रोजन होता तो नाइट्रोजन ऑक्साइड है, लेकिन जब वो ओजोन से मिलता है तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बन जाता है, है ना, और सामूहिक रूप से पैन बन जाता है, परऑक्सी एसिटल नाइट्रेट कहते हैं, परऑक्सी एसिटल नाइट्रेट कहते हैं। इसका एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या है बच्चों? इसका एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या है कि जब कभी धुआं हुआ होता है, जब कभी फॉग होता है, जब कभी धूम्र होता है, तो धूम्र के कारण आंखों में जलन, धूम्र के कारण आंखों में जो जलन होती है, आंखों में जो जलन होती है वो किस कारण से होती है? पैन। परमानेंट अकाउंट नंबर नहीं है, परमानेंट अकाउंट नंबर नहीं है, वो क्या है बच्चे? आपका परऑक्सी एसिटल नाइट्रेट है। अभी ठंडी में क्या होगा, आप लोग को आंखों में जलन होगी, जब कभी धुआं धूम्र स्मॉग होगा ना, स्मॉग, तो आप कहेंगे यार आंखों में जलन हो रही है। तो जो आंखों में जलन हो रही है वो किसकी वजह से हो रही है? परऑक्सी एसिटल नाइट्रेट, ठीक है ना। चलिए, तो इसका सही उत्तर क्या है बच्चों? इसका सही उत्तर है आपका ओजोन। इसका सही उत्तर क्या है आपका? ओजोन इसका सही उत्तर है, है ना। पीतल किसकी मिश्र धातु है? तांबा और जस्ता। तांबा जस्ता कहां पर है? ये है तांबा और जस्ता, है ना। कांसा किसका है? तांबा और टिन। कांसा किसका है बच्चों? कांसा मतलब ब्रॉन्ज। कांसा मतलब क्या हो जाएगा बच्चों? ब्रॉन्ज। तो कांसा किसका है? तांबा और टिन का है। अगला क्वेश्चन, सोडियम को किसमें रखते हैं? सोडियम को मिट्टी के तेल में रखते हैं। सोडियम को किसमें रखते हैं? मिट्टी के तेल में। पक्का? सोडियम को किसमें रखते हैं बच्चों? मिट्टी के तेल में रखते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा भी गया है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, सोडियम को पानी में डाल दोगे तो वो जल जाएगा। सोडियम को अगर पानी में डाल दोगे बच्चों तो वो जल जाएगा। तो सोडियम को मिट्टी के तेल में रखते हैं। क्लियर है? वायुमंडल में अगर वायुमंडल में ऑक्सीजन होती है और जैसे सोडियम से क्रिया करेगी सोडियम ऑक्साइड बना देगी। बात समझ में आ रही है? ओके।
अगला, फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? अब देखिएगा यहाँ पे अगर कहा जाए फलों को पकाने के लिए प्राकृतिक हार्मोन कौन सा होता है, और फिर आपसे पूछा जाए कृत्रिम हार्मोन कौन सा होता है या कृत्रिम गैस कौन सी होती है, तो फलों को पकाने के लिए जो कृत्रिम हार्मोन होता है वो होता है इथिलीन। वो क्या होता है? इथिलीन। लेकिन जबरदस्ती अगर आपको पकाना है तो आप एसिटिलीन से भी पका सकते हैं, जबरदस्ती आपको पकाना है तो आप कार्बाइड का भी यूज कर सकते हैं, है ना। तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, फलों को पकाने के लिए प्रयुक्त कौन सी गैस है, तो आप इथिलीन लगाइए, इथिलीन। जब इथिलीन ना मिले तो आप लगाइए एसिटिलीन। अगला, सोने के साथ कौन सी धातु मिलाई जाती है, है ना। तो रोज गोल्ड हमने आपको बताया था, रोज गोल्ड, रोज गोल्ड बताया था ना हमने आपको, रोज गोल्ड। तो रोज गोल्ड या सोने के साथ क्या मिलाया जाता है? तांबा मिलाया जाता है। अब सोने की अगर हम लोग बात करें, सोने की, तो सोने का प्रतीक क्या है? सोने का प्रतीक क्या है? तो आप कहेंगे एयू है। इसको कहते हैं ऑरम। इसको क्या कहते हैं बच्चों? ऑरम कहते हैं। सोने, है ना, सोने को क्या भैया, सोने को ऑरम कहते हैं। और क्वेश्चन क्या है, सोने की खान की बात बताई जाए तो भारत में कौन कौन सी हैं? भारत में तो आप कहेंगे एक है कोलार और दूसरी है हट्टी। कोलार की खान और हट्टी की खान, ये दोनों कहां पर है? तो आप कह देंगे कर्नाटक में है, है ना। अगर ऑस्ट्रेलिया की सोने की खान पूछी जाए तो बहुत फेमस आती है, पेपर में कई बार पूछा गया है। ऑस्ट्रेलिया की प्रमुख सोने की खानें आप बताइए, एक है आपकी कालगुर्डी और एक है आपकी कूलगार्डी। एक है कालगुर्डी और एक है कूलगार्डी। फिर इसके बाद सोना, सोना किसमें घुलता है? सोना किसमें घुलता है? तो आप कहेंगे एक्वारेजिया में। आप कहेंगे सर जी एक्वा रेजिया में, एक्वा रेजिया में। इसको क्या कहते हैं? अम्लराज। आप बताइए अम्लराज किसका मिश्रण है? तो अम्लराज HCl और HNO3 का मिश्रण है। HCl और HNO3 का मिश्रण है। कहा जाएगा कितना चम्मच HNO3 और कितना चम्मच HCl, तो यहां पे तीन पहले से ही है, तो यहां पर बस तीन लगा दो, तो इसका क्या हो जाएगा three H C L plus one H N O three, नहीं एक चम्मच नाइट्रिक अम्ल का, एक चम्मच आपका नाइट्रिक अम्ल का लगाना है और तीन चम्मच आपके हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के लगाने हैं, तीन चम्मच आपके हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के लगाने हैं। याद रखेंगे एक्वारेजिया। इसके बाद सोने की शुद्धता किसमें नापते हैं? सोने की शुद्धता किसमें मापी जाती है? तो सोने की शुद्धता कैरेट में मापी जाती है, कैरेट में, कैरेट में मापी जाती है, कैरेट में। और 24 कैरेट बराबर होता है 100% शुद्ध गोल्ड। 24 कैरेट बराबर होता है 100% शुद्ध सोना। शुद्ध यूरेनियम किसमें पाया जाता है? तो देखेंगे बानवे यूरेनियम 235, याद रखिएगा बानवे यूरेनियम 235 ये शुद्ध यूरेनियम है, पक्का।
पक्का सोच लो, ये शुद्ध यूरेनियम है। मैं सोच रहा हूं ऐसे ही कोई आंसर बता दे जल्दी से, जल्दी बताएंगे फटाक से। हाँ, तो शुद्ध यूरेनियम 235, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? 235। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, कुएं का पानी शुद्ध करने के लिए कौन सी गैस डाली जाती है? कुएं का पानी अगर हमको शुद्ध करना है तो कौन सी गैस डालते हैं? तो या फिर पानी टंकी जो होती है उसमें भी क्या मिलाया जाता है? क्लोरीन मिलाया जाता है आजकल, आज भी सब लोग जानते हैं क्लोरीन मिला पानी आ रहा है। अच्छा, आप कह रहे हैं अगर सोने में 18 कैरेट है, अगर कोई सोना 18 कैरेट का है तो कितना शुद्ध है? हम कह रहे हैं भैया 24 कैरेट बराबर 100%, हम कह रहे हैं 24 कैरेट बराबर 100%, तो 18 कैरेट बराबर क्या होगा? 18 कैरेट बराबर क्या होगा? जल्दी बताओ। 24 कैरेट बराबर अगर 100% है तो 18 कैरेट बराबर क्या होगा? तो आप कहेंगे सर जी 18 गुणे 100 बटा 24, है ना। तो काट लो, काट दें, छह चौको चौबीस और छह त्रिक अठारह और पच्चीस चौको सौ, पच्चीस तिहाई पिछहत्तर, आंसर हो जाएगा पिछहत्तर परसेंट।